नमस्कार, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Alexander Pope का एपिक। एपिक क्या? मॉक हीरोइक एपिक इसको कहा जाता है, The Rape of the Lock. देखिए, जो रेप शब्द है वो आज जिस अर्थ में आता है, दुराचार के अर्थ में आता है, और लॉक माने होती है लट, बाल की लट। तो बाल की लट का दुराचार, तो यहाँ दुराचार शब्द फिट नहीं बैठता है। बाल की लट के साथ क्या दुराचार होगा? एक और अर्थ है इस शब्द का कि किसी चीज़ को ले जाना, चुरा लेना, तो वो अर्थ यहाँ पर ज़्यादा फिट बैठता है, क्योंकि जो हीरोइन है इस महाकाव्य की, बेलिंडा, उसकी लट को, बालों की जो एक लॉक है, बालों की लट है, उसको काट लिया जाता है इस एपिक के हीरो के द्वारा। अगर आपको मालूम हो, विलियम शेक्सपियर ने एक कविता लिखी है जिसका टाइटल है द रेप ऑफ ल्यूक्रेसी। तो ल्यूक्रेसी रोम की एक ऑनरेबल वुमन थी, एक सैनिक की पत्नी थी, बेहद खूबसूरत थी। तो जिसकी वो पत्नी थी, उस सैनिक ने अपने एक साथी को बताया कि मेरी पत्नी बहुत खूबसूरत है, बहुत पवित्र है। और उसी साथी ने, यानी जिसको बताया था, उसी ने उसकी पत्नी के साथ दुराचार किया। बाय चांस मेरे पास ये पोइम है जो विलियम शेक्सपियर ने लिखी थी, और अगर आप किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं और नहीं भी कर रहे हैं तो English literature के स्टूडेंट होने के नाते आपको मालूम होना चाहिए इस पोइम के बारे में। और ये पोइम उसने देखिए डेडिकेट की थी अर्ल ऑफ साउथहैम्पटन को। ये लेटर है डेडिकेशन का और नीचे साइन है देखिए विलियम शेक्सपियर। और इधर ये आर्ग्यूमेंट है, यानी कि इस कहानी के पीछे की जो कहानी है, इस पोइम के पीछे की जो कहानी है, वो विलियम शेक्सपियर ने खुद सुनाई है। और जिसमें कि ल्यूसियस टार्क्विनस है, इसने अपने ससुर को का मर्डर किया और फिर खुद राजा बन गया। तो एक दिन एक कैंप लगा हुआ था जहाँ सैनिक थे, तो उस कैंप में इसका जो बेटा था सेक्सटस टार्क्विनस, ये द किंग सन, ये राजा का बेटा था, और बाकी सारे लोग जो सैनिक लोग थे वो सब हंसी मजाक कर रहे थे और फ्री बैठे थे, तो अपनी अपनी बीवियों की कहानियां सुना रहे थे कि भाई मेरी बीवी इतनी सुंदर है, मेरी बीवी इतनी सुंदर है। तो उनमें से जो एक सैनिक था जिसका नाम कोलेटिनस था, ये यहाँ भी नाम आया है कोलेटिनस, तो उसने कहा कि मेरी बीवी बहुत पवित्र है, है ना, सुंदर तो है ही लेकिन उसके साथ ही बहुत पवित्र है। तो सबने कहा अच्छा चलो चलते हैं, जा, जाके देखते हैं कि हम सबकी बीवियां कर क्या रही हैं, हम हम लोग तो यहाँ हैं कैंप में, हमारी बीवियां हमसे पीछे कर क्या रही हैं। तो जाके देखा कि तो सारे सैनिकों की बीवियां तो मज़े कर रही थीं, कहीं डांस में, कहीं पार्टी में, और दूसरे लोगों के साथ ऐश कर रही थीं। लेकिन सिर्फ कोलेटिनस की बीवी वो अपनी जो मेड्स थी उनके साथ थी देखिए स्पिनिंग कर रही थी, वो केवल सूत काट रही थी, काम कर रही थी और अपनी मेड्स के साथ थी। यानी वो अपने पति की एब्सेंस में कहीं भी एंजॉय नहीं कर रही थी, जैसे कि बाकी सैनिकों की बीवियाँ कर रही थी। अब इतनी पवित्र, इतनी खूबसूरत महिला के साथ ये जो था बंदा सेक्स्टस टार्क्विनियस इसने दुराचार किया और जब दुराचार किया तो इसने अपने पति को बुलाया ल्यूक्रेसी ने, और अपने पिता को बुलाया और दोनों को कसम दिलाई कि जो मेरे साथ हुआ है उसका आप बदला लेंगे। और इतना कहने के बाद उसने खुद को मतलब एक छुरा लिया, अपने पेट में मार लिया और मर गई ये कह के। फिर तो ये जो कहानी है ये एक सीरियस टॉपिक है, सीरियस एक विषय है, सब्जेक्ट है, जिस पर शेक्सपियर ने लिखी थी रेप ऑफ द ल्यूक्रेसी। लेकिन यहाँ जो विषय है, जैसा मैं आपको बता ही चुकी हूँ, वो बहुत ही हास्यास्पद, रिडिक्यूलस आप कह सकते हैं, एक सब्जेक्ट है और एपिक लिखे जाने के उद्देश्य से तो बिल्कुल ही उचित नहीं है। ये जो सब्जेक्ट मैटर है, ये जो थीम है, किसी के बालों की एक लट को काट लिया जाना, ये इतनी बड़ी बड़ा विषय नहीं है जिस पर कि महाकाव्य लिखा जाए। लेकिन Alexander Pope ने जिस तरीके से लिखा है, जिस स्टाइल में लिखा है, जिस शैली में लिखा है, वो गजब की है। और इसीलिए कभी भी आप English literature का कोई कोर्स पूरा नहीं कर सकते, ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, किसी भी यूनिवर्सिटी का सिलेबस हो, Rape of the Lock वहाँ होता ही है, क्योंकि ये इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट एपिक है, मॉक एपिक है, है ना। तो मॉक एपिक का जब एग्जाम्पल दिया जाता है तो सबसे पहले नाम लिया जाता है The Rape of the Lock का। तो ये जो महाकाव्य है सच्ची घटना पर आधारित है, ऐसा वास्तव में हुआ था और किसके साथ हुआ था? मिसेस अराबेला फर्मर के साथ में हुआ था। और इन मिसेस अराबेला फर्मर को एक ख़त लिखा था Alexander Pope ने। <coughs> ये वो ख़त है जो Alexander Pope ने लिखा था और इसके विषय में बताया कि मैडम मैं आपके साथ ये जो घटना हुई थी उसके बारे में मैं लिख रहा हूँ, हालांकि मेरा कोई इरादा नहीं है आपको बदनाम करने का या आपके, देखिए ये ऊपर लिखा हुआ है, I had not wished Belinda to dishonour your hair but it delights me to have yielded to this your request, है ना। तो तुम्हारे बालों के बारे में कोई भी अशोभनीय बात कहने का मेरा कोई इरादा नहीं है। और ये पूरा वो ख़त है जो कि Alexander Pope ने लिखा था और इस ख़त में कई चीज़ें बताई हैं।
जो एक मशीनरी टर्म है, देखिए ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये मशीनरी जो यूज़ की गई है यहाँ पर इस महाकाव्य में, मतलब कुछ स्पिरिट्स का प्रयोग किया गया है। जैसे आप, आपने पैराडाइज लॉस्ट पढ़ा है, महाकाव्य है, तो कुछ सुपरनैचुरल एलिमेंट्स होते हैं जो कि ह्यूमन बीइंग से अलग होते हैं, लेकिन उनके पास पावर बहुत होती है जो सुपरनैचुरल एलिमेंट्स हैं, तो उनका प्रयोग यहाँ पर किया गया है, तो उनको मशीनरी कहा गया है और उनके बारे में खुद यहाँ Alexander Pope ने लिखा है, तो थोड़ा सा इसको पढ़ लीजिए। The machinery madam is a term invented by the critics, के मैडम मशीनरी जो शब्द है वो आलोचकों के द्वारा उसका इन्वेंशन किया गया, आविष्कार किया गया है, टू सिग्निफाई यानी बताने के लिए, that part उस भाग को, which the deities angels और demons are made to act in a poem, यानी जो डेटीज माने देवता होते हैं, एंजल्स देवदूत होते हैं, डेमन्स राक्षस होते हैं, तो ये सभी लोग जो एक कविता में रोल अदा करते हैं, भूमिका निभाते हैं, उन सब का कलेक्टिवली जो नाम उनको दिया गया है वो मशीनरी नाम दिया गया है। For the ancient poets are in one respect like many modern ladies, let an action be never so trivial in itself, they always make it appear of the utmost importance. मतलब कि फॉर द एंशिएंट पोइट्स, क्योंकि जो प्राचीन कवि हैं, आर इन वन रेस्पेक्ट, एक रूप में, एक तरीके से, लाइक मैनी मॉडर्न लेडीज, बहुत सारी आधुनिक महिलाओं की तरह हैं, let an action be never so trivial in itself, यानी एक कोई एक्शन चाहे कितना भी तुच्छ हो अपने आप में, they always make it appear of the utmost importance, वो ऐसा बना देती हैं, ऐसी हायतौबा मचाती हैं कि उस छोटी सी बात का बतंगड़ बना देती हैं, अटमोस्ट इंपॉर्टेंस हो जाती है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है वो काम। These machines I determined to raise on a very new and odd, odd foundation, the Rosicrucian doctrine of spirits. ये भी आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि मैंने ये जो मशीनरी बनाई है, ये जो यहाँ पर दिखाया है कविता में, वो रोजी क्रिश्चियन सिद्धांत पर आधारित है। स्पिरिट्स का यानी आत्माओं का जो रोजी क्रिश्चियन सिद्धांत है उस पर आधारित है। अब इस टर्म को वो आगे खुद ही एक्सप्लेन करेगा। देखिए यहाँ नीचे दे रखा है, ये इस पर आइए। The Rosicrucian are a people, जो रोजी क्रिश्चियन है वो लोग हैं, I must bring to you acquainted with, मुझे आपको उनसे परिचित कराना है। The best account I know of them, यानी जो सबसे अच्छा लेखा जोखा, सबसे अच्छी जानकारी मैं उनके बारे में रखता हूँ, is in a French book, तो वो एक फ्रांसीसी किताब में मुझे मिलती है, कॉल्ड ले कॉम्टे डी गबालिस, तो ये किताब का नाम है, उसमें इनका जिक्र है रोजी क्रिश्चियंस का, which both in its title and size, जो कि अपने टाइटल और साइज में ये जो किताब है सो लाइक ऐसी है कि नॉवल जैसे कि कोई उपन्यास हो, ऐसी किताब है that many of the fair sex have read it for one by mistake कि बहुत सारी फेयर सेक्स माने महिलाओं को कहा जाता है, खूबसूरत जो लिंग है वो महिलाएँ हैं तो उनमें उन्होंने उसको गलती से पढ़ लिया होगा। अकॉर्डिंग टू these gentleman यानी इन लोगों के अनुसार the four elements are inhabited by spirits जो चार तत्व हैं उनमें स्पिरिट्स रहती हैं, आत्माएँ रहती हैं which they call sylphs gnomes nymphs and salamanders और वो चारों आत्माओं को ये चार नाम दिए गए हैं चार एलिमेंट्स के अनुसार। The gnomes are demons of earth यानी ये जो नोम्स नाम की आत्माएँ हैं ये शैतान हैं जमीन के, अर्थ के। डिलाइट इन मिसचीफ, ये शैतानी करने में मजा लेते हैं, आनंद लेते हैं। बट the सिल्फ्स, लेकिन जो सिल्फ्स हैं, whose habitation is in the air, जिनका निवास स्थान हवा में है, तो सिल्फ हवा में रहती हैं और नोम्स धरती में रहते हैं, धरती पे रहते हैं। आ, तो जो सिल्फ्स हैं हवा में रहने वाले, are the best conditioned creatures imaginable, तो ये सबसे अच्छे कंडीशन मतलब सबसे ज़्यादा सभ्य प्राणी हैं जिनकी हम कल्पना कर सकते हैं। फॉर they से, क्योंकि वो कहते हैं any mortals may enjoy the most intimate familiarities with these spirits, कि कोई भी इंसान, मॉर्टल्स का मतलब इंसान, मे एंजॉय आनंद ले सकता है द मोस्ट इंटीमेट यानी बड़ी घनिष्ठ फैमिलियरिटीज यानी परिचय का, विद these gentle spirits, इन जो विनम्र आत्माएँ हैं इनके साथ। Upon a condition very easy to all true adepts and inviolable preservation of chastity, यानी एक कंडीशन है कि ये लोग बहुत एडेप्ट हैं यानी निपुण हैं एक कंडीशन को रखने में कि एन इनवायोलेबल प्रिजर्वेशन यानी ये बिना किसी वायोलेशन नहीं होने देते, यानी कोई दुराचार नहीं होने देते, कोई दुर्घटना नहीं होने देते, और उस प्रिजर्वेशन करते हैं यानी सुरक्षा करते हैं ऑफ चेस्टिटी, पवित्रता की, यानी जो महिलाओं की पवित्रता है उसको सुरक्षित रखते हैं। और इसके बाद ये देखिए जो मैंने अंडरलाइन किया, the humans are as fictitious as the airy ones, यहाँ जो इंसान हैं वो उतने ही काल्पनिक हैं जितना कि ये जो आत्माएँ हैं जिनका जिक्र किया गया है। तो यहाँ Alexander Pope ने उनको वो नाम नहीं दिए हैं, यानी कैरेक्टर्स के नाम बदल दिए हैं, कैरेक्टर्स बदल दिए हैं। तो वो ये कहना चाहता है कि मैंने आपका नाम नहीं दिया है, है ना, घटना ज़रूर ऐसी घटी थी और लेकिन जो पात्र हैं वो काल्पनिक हैं। आपने फिल्मों में भी देखा होगा एक डिस्क्लेमर आता है जब फिल्म शुरू होती है तो उसके पहले एक डिस्क्लेमर आता है कि इस कहानी के, इस फिल्म के सभी पात्र काल्पनिक हैं और इनका वास्तविक जीवन से कोई लेना देना नहीं है। अगर कोई है भी तो फिर वो एक मतलब चांस हो सकता है, इत्तेफाक हो सकता है। तो यही बात वो भी यहाँ Alexander Pope कह रहा है कि ये फिक्टिशियस कैरेक्टर्स हैं। And the character of Belinda, और जहाँ तक बेलिंडा के पात्र की बात है, as it is now मैंने जैसा कि मैंने यहाँ दिखाया है, resembles you in nothing but beauty. तो वो आपके जैसा है और किसी चीज़ में नहीं, सिर्फ खूबसूरती में। यानी बेलिंडा जितनी आपके जितनी खूबसूरत है, बाकी और कोई साम्यता नहीं है। ठीक है, तो ये लेटर था Alexander Pope का। और हम अब हम आते हैं टेक्स्ट पर। तो देखिए जो शुरुआत हुई है बिल्कुल उसी तरीके से हुई है जैसे जॉन मिल्टन के पैराडाइज लॉस्ट की शुरुआत हुई थी, बीच में से शुरुआत हुई थी, है ना, ऑफ मैंस फर्स्ट डिसोबीडियंस, वहाँ से शुरुआत हुई थी। तो अब यहाँ भी ऐसे ही देखिए शुरू कर रहा है वो, what dire offence from amorous causes springs, what mighty contest arise from trivial things. What माने कैसे कैसे, डायर माने भयानक, ऑफेंस माने अपराध, फ्रॉम एमोरस माने लव से संबंधित, प्रेम संबंधी, कॉजेस माने कारण और स्प्रिंग माने पैदा होते हैं। यानी कितने भयानक अपराध प्रेम की वजह से पैदा होते हैं। जो प्रेम प्रसंग हैं उनसे कितने बड़े बड़े भयानक अपराध होते हैं। यानी कोई किसी को ठुकरा दे, यहाँ ऐसा ही तो हुआ, यानी हीरोइन ने हीरो को ठुकराया तो उसने उसकी लट काट ली। और आज भी आप देखते हैं ना, रोजाना न्यूज़पेपर में घटनाएं आती हैं कि प्रेमिका ने ठुकराया तो प्रेमी ने एसिड अटैक कर दिया। आज तो बड़े भयानक प्रेमी हैं भैया, है ना, सीधे एसिड अटैक करते हैं। लेकिन यहाँ भी एक ठुकराए गए प्रेमी ने उसकी बाल की लट काट दी। वैसे जो ठुकराए गए प्रेमी हैं उनको बजाय एसिड अटैक करने के अपना शांत बैठ जाना चाहिए और अपनी प्रेमिका की शादी जहाँ हो रही है वहाँ हो जाने देना चाहिए। और अगर आप ऐसा रखेंगे ना तो एक लाइफ में एक ऐसा समय आएगा जब आपकी प्रेमिका आपको बड़े प्यार से याद करेगी लाइफ में आपको। और अगर आप एसिड अटैक करते हैं तो वो ज़िंदगी भर आपसे नफ़रत करेगी। तो आप क्या चाहते हैं कि आपकी प्रेमिका आपसे ज़िंदगी भर नफ़रत करे, आपको गालियाँ दे, आपको कोसे? नहीं, है ना। तो हो जाने दीजिए जहाँ हो रही है, और आप एक मीठी याद की तरह उसके दिल में बसे रहेंगे। तो कभी मत सोचिए अगर किसी लड़की ने आपको ठुकराया है तो उसके ऊपर एसिड अटैक करने की या उसको नुकसान पहुंचाने की, उसको गोली मारने की, ऐसा मत सोचिए, है ना। आप एक मीठी याद की तरह उसके दिल में बने रहेंगे ज़िंदगी भर, यकीन रखिए। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। हम पहली लाइन में हमसे कहता है कि कितने भयानक अपराध पैदा होते हैं एमोरस कॉजेस, यानी प्रेम के वजह से स्प्रिंग माने पैदा होते हैं, तो जो कारण होते हैं उसका प्रेम होता है। What mighty contest, यानी कितने माइटी माने पावरफुल, कंटेस्ट वही झगड़े, कॉन्फ्लिक्ट, एराइज पैदा होते हैं फ्रॉम ट्रिवियल थिंग्स, यानी छोटी छोटी बातों से। ट्रिवियल माने पैटी, तुच्छ, नाचीज सी जो चीज़ें होती हैं, बेकार तुच्छ चीज़ें हैं, उनमें से कितने भयानक झगड़े पैदा हो जाते हैं। आई सिंग, मैं गा रहा हूँ, this verse, ये कविता, टू कैरिल, ये कैरिल एक दोस्त हैं, जॉन कैरिल उनका पूरा नाम है, ये Alexander Pope के दोस्त थे और उन्होंने ही रिक्वेस्ट की थी Alexander Pope से ये कविता लिखने की, तो उन्हीं के सजेशन पर ये कविता लिखी गई है। तो आ, बोल रहे हैं Alexander Pope कि ये कविता मैं कैरिल के लिए गा रहा हूँ और म्यूज़ जो संगीत की देवी है उसके लिए is due, ये कविता ड्यू है यानी डेडिकेटेड है आ, इन संगीत की देवी को और कैरिल को। This even Belinda may vouchsafe to view, और ये कविता हो सकता है कि बेलिंडा भी इसको देखे। वाउचसेफ का मतलब कंसेंट देना, एग्री टू, सहमत होना, तो सहमत हो जाए बेलिंडा भी ये इस कविता को देखने के लिए। स्लाइट is the subject, जो विषय है, है ना, सब्जेक्ट मैटर है, वो तो स्लाइट है, वो तो हल्का है, है ना, वो कोई भारी भरकम नहीं है, सीरियस टॉपिक नहीं है, सीरियस सब्जेक्ट नहीं है। बट लेकिन not the praise, इसकी जो तारीफ है, जिस तरीके से जो इसको सुनाया गया है, दिखाया गया है, जिस तरीके से ट्रीटमेंट इसको दिया गया है, वो पैटी नहीं है, वो स्लाइट नहीं है, है ना। विषय ज़रूर हल्का है लेकिन इसको जिस तरीके से ट्रीट किया गया है वो हल्का बिल्कुल नहीं है। और इसकी तारीफ भी कम नहीं होगी। If she inspire, यदि इसकी प्रेरणा वो देती है, यानी जो हीरोइन है बेलिंडा है वो प्रेरणा देती है, या फिर संगीत की देवी के लिए भी हो सकता है, शी जो शब्द है यहाँ पर संगीत की देवी के लिए भी है और बेलिंडा के लिए भी है। अगर वो इंस्पायर करे, वो इसकी प्रेरणा दे, एंड he approves, और वो अप्रूव करे यानी वो समर्थन करे, कौन? कैरिल। माई लेज यानी मेरी कविताओं का, यहाँ जो मैं uh, कविता लिख रहा हूँ, ये जो पोइम मैं लिख रहा हूँ, लेज म्यूजिक के लिए भी आता है, विचारों आइडियाज़ के लिए भी आता है, uh, तो वो अगर मेरी कविता का समर्थन करे और म्यूज़ इसको इंस्पायर करे तो ये कविता तुच्छ नहीं रहेगी। Say what strange motive, goddess, could compel a well-bred lord to assault a gentle belle? आह, से कहो, what strange motive, वो कौन सा विचित्र मोटिव था, uh, इरादा था, वजह थी, कारण था, पर्पस था। गॉडेस देवी बोलो, could compel, जिसको कंपेल कर सकता था, जो फोर्स कर सकता था, जो बाध्य कर सकता था, a well bred lord, well bred highly cultured, एक अच्छे पढ़े लिखे सिविलाइज्ड कल्चर्ड लॉर्ड को, नौजवान को, टू असॉल्ट मीन्स अटैक करने के लिए, आक्रमण करने के लिए, अ जेंटल बेल, यानी एक जेंटल माने विनम्र, बेले माने लड़की, एक मासूम सी, विनम्र सी, खूबसूरत सी, नाजुक सी लड़की पर आक्रमण करने के लिए एक सभ्य कल्चर्ड और सिविलाइज्ड लॉर्ड को ऐसी कौन सी चीज़ थी जो फोर्स कर सकती थी? ओह से what strange cause, अरे जरा कहो तो वो कौन सा विचित्र कारण था। यट अनएक्सप्लोर्ड, यट माने अभी तक, अनएक्सप्लोर्ड जिसका पता नहीं लगाया जा सका, could make a gentle belle reject a lord, यानी could make यानी जो फोर्स कर सकता है, बाध्य कर सकता है, मजबूर कर सकता है, है ना, अ जेंटल बेले यानी एक विनम्र लड़की को रिजेक्ट यानी तिरस्कार करने के लिए, दुत्कारने के लिए, रिजेक्ट करने के लिए, ठुकराने के लिए अ लॉर्ड, एक लॉर्ड को यानी अच्छे खासे लड़के को, पैसे वाला है, कल्चर्ड है, सिविलाइज्ड है, सब कुछ है उसके पास, फिर भी उस लड़की ने क्यों उसको दुत्कार दिया, क्यों उसको रिजेक्ट कर दिया, क्यों ठुकरा दिया, क्या वजह रही होगी। In task so bold can little man engage and in soft bosoms dwell such mighty rage. In task, task माने एक्टिविटीज, काम, डीड, सो बोल्ड इतने बहादुरी से भरे हुए, can little man यानी छोटे लोग, यानी यहाँ पर जो लॉर्ड हैं उनकी हाइट ज़रा कम है, वो बैरन है लॉर्ड पीटर, तो उनकी हाइट ज़रा कम है, तो उनके लिए लिटिल आया है ये कि जो एक छोटा मैन, ऐसे लोग हैं वो इतने बहादुरी से भरे हुए काम कैसे कर सकते हैं जिसके लिए इतनी हिम्मत चाहिए। In task so bold can little man engage and in soft bosoms, और जो एकदम नरम बूजम माने दिल हैं, जो इतने नरम दिल हैं, एक खूबसूरत युवती है, नाजुक सी, मासूम सी, उसके, उसका दिल कितना सॉफ्ट सा होगा, तो इतने नरम दिल में ड्वेल रह सकता है सच माइटी रेज, इतना ताकतवर रेज माने एंगर, गुस्सा, कि इतना गुस्सा इतने खूबसूरत इतने नरम दिल के अंदर रह सकता है। तो ये इतना हुआ इन्वोकेशन। इन्वोकेशन आपने वहाँ भी देखा था पैराडाइज लॉस्ट में, वहाँ जॉन मिल्टन ने म्यूज़ को याद किया था कि मैं इतना बड़ा काम करने जा रहा हूँ और हेवन और हेल के बारे में, गॉड और सैटन के बारे में इतनी बड़ी कहानी सुनाने जा रहा हूँ जो पहले कभी नहीं कोशिश की किसी ने लिखने की, इतने लार्ज स्केल पर एक एपिक लिखने की किसी ने कोशिश नहीं की, वैसा काम मैं करने जा रहा हूँ, तो आ, मेरा साथ दो और आओ। तो आह्वान करते हैं, तो वैसे ही यहाँ म्यूज़ का आह्वान किया और पूछ रहा है, सवाल पूछ रहा है कि ऐसा कैसे हुआ, ज़रा एक्सप्लोर करने में, ज़रा पता लगाने में मेरी मदद करो। तो ये हुआ इन्वोकेशन। अब कहानी शुरू होती है। अब आप देखेंगे बेलिंडा से मिलने जा रहे हैं इन लाइंस में।
Sol through white curtains shot a timorous ray and oped those eyes that must eclipse the day. आप देख रहे हैं कपलेट्स हैं, दोहा हैं सारे, हीरोइक कपलेट कहलाती हैं। तो हीरोइक कपलेट्स में लिखा हुआ है ये। सोल, सोल वर्ड इन्होंने यूज किया सोल सन के लिए, सूरज के लिए आया है, लैटिन भाषा से लिया गया है और सिंपल सन शब्द भी प्रयोग कर सकते थे, लेकिन आप देखेंगे कि हर जगह वो कोशिश करते हैं, कौन, Alexander Pope, के शब्द भारी भरकम हों, भारी से भारी, बड़े से बड़े और डिफ़िकल्ट से डिफ़िकल्ट ज़्यादा वर्ड्स हों। तो ये जो डिक्शन था इसी के खिलाफ बोला था किसने, विलियम वर्ड्सवर्थ ने, प्रीफेस टू लिरिकल बैलेड्स में इसी पोइटिक डिक्शन का की, के खिलाफ उन्होंने बोला था, इसका विरोध किया था। तो देखिए सोल थ्रू वाइट कर्टेन्स, यानी सूरज ने, थ्रू माने में से होकर, आर पार, वाइट कर्टेन्स सफेद पर्दों के आर पार, शॉट मारा, फेंका, आ, किसको, अ टिमोरस रे, टिमोरस माने टिमिड, डरती हुई सी, रे किरण, यानी सूरज की जो किरण है वो भी डर रही है, डरती डरती हुई सी आ रही है। अब सूरज ने उसको फेंका है तो उसको आना ही है, है ना, बेलिंडा के कमरे में घुसना ही है, लेकिन वो डरी हुई है टिमोरस, और डरी हुई क्यों है वो आपको अगली लाइन में मालूम पड़ेगा। That oped those eyes, that जिसने कि, ओप्ड माने ओपन्ड, खोला, those eyes उन आंखों को, that must eclipse the day, जो कि इतनी ब्राइट हैं। यहाँ देखिए आपको हाइपरबल एग्जरेशन देखने को मिल रहा है ना, इतनी चमकीली हैं वो आंखें कि दिन को इक्लिप्स कर सकती हैं, ग्रहण लगा सकती हैं। वो आंखें अगर खुल जाएं तो सूरज फीका पड़ जाए, सूरज को ग्रहण लग जाए, सूरज काला नजर आए, है ना, इतनी चम चमकदार आंखें हैं। तो अब उनको खोलने जब जाएगी किरण तो जाहिर सी बात है डरते डरते जाएगी, इतनी ब्राइट आंखें हैं। Now lap dogs give themselves the rousing shake, तो सुबह का समय है, सूरज की किरण आ गई अंदर और उन आंखों को खोला, और जो लैप डॉग्स हैं यानी गोद में रहने वाले कुत्ते हैं, ये एटीन सेंचुरी में बड़ा चलन था, अभी भी है, अभी भी आपने देखा होगा कुछ युवतियां हैं धनवान घरों की जो उनके गोद में पिल्ले रहते हैं। देखिए जो सामान्य घरों की लड़कियां हैं उनको तो काम ही मम्मी इतना ज़्यादा करवाती हैं, लली ने बर्तन मांज दियो, लली ने झाड़ू लगा दियो, लली ने आटा लगा दियो, तो उन बेचारियों के पास तो कहाँ टाइम है कि वो अपनी गोद में पिल्ले रखें। लेकिन ये जो धनवान घरों की कुछ महिलाएं हैं, बेटियाँ हैं, उनकी गोद में पिल्ले रहते हैं। तो बेलिंडा उन्हीं में से एक है। अब क्या हो रहा है कि now lap dogs give themselves the rousing shake तो जो गोद में रहने वाले पिल्ले हैं गिव देमसेल्व्स अपने आप को देते हैं। The rousing माने जगने वाला शेक माने झटका। तो कान फड़फड़ाते हुए, अपने आप को झटका देते हुए पिल्ले जग रहे हैं। एंड स्लीपलेस लवर्स और वो प्रेमी, है ना, वो आशिक लोग जो स्लीपलेस हैं, उनको नींद नहीं आती, रातों को नींद नहीं आती, आधी रात तक तो पार्टी चलती है उनकी। तो स्लीपलेस लवर्स है ना, नींद जिनको नहीं आती वो आशिक जस्ट एट ट्वेल्व अवेक ठीक बारह बजे, यानी दिन के बारह बजे जगते हैं, है ना, रात भर, रात के बारह बजे दिन निकलता है, सुबह के चार बजे रात होती है, ऐसा कुछ गाना भी है, आमची मुंबई। तो ऐसा ही कुछ हाल वहाँ है एटीन सेंचुरी के युवक युवतियों का कि ठीक बारह बजे जगते हैं। थ्राइस रेंग द बेल, जो घंटी है वो तीन बार बजी। The slipper knocked the ground, और स्लिपर जो थे वो नॉक्ड माने खटखटाए the ground ज़मीन पर। तो ये तरीका होता था लड़कियों का कि ज़मीन पर पैर पटकती थी, अपने जो चप्पलें हैं उनको फटकारती थी ज़मीन पर, जिससे कोई नौकर आए और उनके लिए सुबह की चाय वाय कॉफ़ी वॉफ़ी लेके आए भाई, तो पैर फटकार रही हैं। And the pressed watch returned a silver sound, और जो प्रेस्ड वॉच थी यानी जिस घड़ी को चाबी दे दी गई थी, वो उसने क्या किया, रिटर्न अ सिल्वर साउंड, उसने एक मतलब आवाज़ निकाली जो कि चांदी की तरह खूबसूरत थी, यानी बड़ी स्वीट सी अच्छी सी आवाज़ घड़ी में से आई। तो म्यूजिकल साउंड आप कह दीजिए, अलार्म बजा और उसमें से musical sound I. Belinda still her downy pillow pressed. अब भाई सूरज भी निकल के आ गया, सूरज की किरण भी अंदर आ गई, उधर अलार्म क्लॉक भी बज गई, लेकिन हाँ बेलिंडा का मन नहीं है जगने का। तो उसने क्या किया, बेलिंडा स्टिल, बेलिंडा ने अभी भी हर डाउनी पिलो, डाउनी माने नरम नरम, पिलो तकिया, प्रेस दबाया, मतलब अपने सिर के नीचे दबा लिया फिर से सोने के लिए। हर गार्जियन सिल्फ, अब आती है उसकी गार्जियन सिल्फ, गार्जियन जो उसकी रखवाली करती है, उसकी पवित्रता की, उसका ख्याल रखने वाली जो सिल्फ है, जो परी है, प्रोलॉन्ग्ड, तो ये जो परी है इसका नाम एरियल है। तो वो उसने क्या किया एरियल ने कि प्रोलॉन्ग the बामी रेस्ट, उसने लंबा कर दिया उस बामी माने राहत देने वाला, रेस्ट माने आराम को, नींद को लंबा कर दिया।
It was he had summoned, तो ये वही था, यानी एरियल ही था जो उसकी रक्षा करता है। तो उसने क्या किया, हैड समन्ड माने बुलाया, टू हर उसके पास, to her silent bed, silent माने शांत बेड, बिस्तर के पास। किसको बुलाया? The morning dream that hovered over her head, उस सुबह के सपने को जो उसके सिर के ऊपर मंडरा रहा था। काफी समय से एक प्यारा सा मीठा सा सपना बेलिंडा के सिर के ऊपर मंडरा रहा था, लेकिन बेलिंडा को आ नहीं रहा था। उस मीठे सपने को बुलाया किसने? एरियल ने। तो एरियल की पावर अब आप समझ गए होंगे भाई, जिसके पास इतनी पावर है कि वो सपने को भी बुला सकता है कि जा उसकी नींद में, आ, बेलिंडा की नींद में उसको दिखाई दे, तो बहुत पावरफुल हो गया। देखिए, तो had summoned to her silent bed the morning dream that hovered over her head. A youth, अब सपना क्या है वो देखिए, बड़ा ही खूबसूरत सपना है। A youth more glittering than a birth night bow that even in slumber caused her cheek to glow. इतना खूबसूरत एक नवयुवक है। अ यूथ, एक युवक, मोर ग्लिटरिंग जो ज़्यादा चमक रहा है, इतना ग्लोइंग है, इतना हैंडसम है, जितना कि देन यानी उससे भी ज़्यादा, किससे ज़्यादा? The birth night यानी बर्थडे, जन्मदिन वाली रात को वो, वो नहीं जो छैल छबीले युवक होते हैं, खूबसूरत युवक, अपने तो बर्थडे वाले दिन तो अच्छे से तैयार होते हैं ना, अपने बेस्ट कपड़े पहनकर तैयार होते हैं। तो जितना कोई युवक अपने बर्थडे वाली रात को भी नहीं चमकता, उससे भी ज़्यादा चमकता हुआ एक युवक उसके सपने में आया बेलिंडा के में। और वो कितना सुंदर है देखिए, दैट इवन इन स्लम्बर, कि यहाँ तक कि नींद में भी, even in her sleep, caused her cheek, जो बेलिंडा के गाल हैं, कॉज टू ग्लो यानी चमकने पर बाध्य कर दिया, यानी ब्लश एकदम से लालिमा छा गई उसके गालों पर, शर्मा गई उनको, उसको देख के। इतना खूबसूरत युवक उसके सपने में आया है। Seemed to her ear his winning lips to say, और ऐसा लगा कि अपने टू हर ईयर उसके कानों में, यानी बेलिंडा के कानों में, his winning lips उसके जीतने वाले होंठ, यानी उस खूबसूरत युवक के जो होंठ हैं उन्होंने पहले ही बेलिंडा को जीत लिया है, और वो होंठ उसके कान में, एंड दस और इस प्रकार, इन विस्पर्स फुसफुसाते हुए, सैड बोला, और सीम्ड टू से या फिर ऐसा लगा कि वो बोला, Fairest of mortals, thou distinguished care of thousand bright inhabitants of air.
सबसे खूबसूरत इंसान, फेयरेस्ट ऑफ मॉर्टल्स, मॉर्टल्स होते हैं इंसान, फेयरेस्ट सबसे खूबसूरत, सबसे खूबसूरत इंसानों में से एक हो तुम। दाओ डिस्टिंग्विश केयर, डिस्टिंग्विश माने ख़ास, केयर ख्याल, तुम्हारा ख़ास ख्याल रखा जाता है। Of thousand bright inhabitants of air, यानी हज़ारों, ब्राइट माने चमकते हुए, इनहेबिटेंट्स निवासी, ऑफ एयर हवा के, तो हवा में रहने वाले हज़ारों आत्माएँ, हज़ारों परियाँ तुम्हारी सुरक्षा करती हैं, तुम्हारा ख्याल रखती हैं, शायद तुम इस बात से अनजान हो। If ever one vision touched thy infant thoughts, if अगर, पहले पूरा कपलेट पढ़ लेते हैं। Of all the nurse and all the priest have taught, तो if ever अगर कभी, वन विजन, विजन होता है सपना, ड्रीम, एक सपना, टच्ड उसने छुआ हो, दाई तुम्हारे, इन्फेंट माने बचपन के, थॉट विचारों को, तो कभी तुम्हारे विचारों में एक सपना आया हो, एक दृश्य तुमने देखा हो। Of all the nurse and all the priest have taught, जो कि तुम्हारी नर्स ने, जो नर्स माने आया, बच्चों को अक्सर जो बड़े घरों की औरतें होती थीं खुद नहीं पालती थीं अपने बच्चों को, बच्चे पालने के लिए वो नर्स रखती थीं यानी आया रखती थीं। तो तुम्हारी नर्स ने, तुम्हारी आया ने, एंड ऑल द प्रीस्ट या फिर जो पंडित लोग सुनाते हैं उन सबने टॉट सुनाया हो, तुमको सिखाया हो, बताया हो। नर्स जो आया होती हैं वो बच्चों को कहानियाँ सुनाती हैं, या फिर पंडित लोग बताते हैं कि भाई देवी होती हैं, देवता होते हैं, भूत प्रेत होते हैं, यानी कुछ सुपर नेचुरल बीइंग्स होते हैं, तो उनके बारे में तुमने इन लोगों से सुना हो और तुमने अपने सपने में देखा हो। Of airy elves by moonlight shadows seen, the silver token and the circled green. तो क्या क्या सुनाया जाता है, कैसी कहानियाँ सुनाई जाती हैं? ऑफ एयरी माने हवाई, एल्व्स माने परियाँ, जो आत्माएँ हैं उनके बारे में, जो कि बाय मूनलाइट माने रात को, चांदनी रात में, शेडोज सीन यानी जब चांदनी रात में एक शेडो की तरह, एक परछाई की तरह सीन वो लोग दिखाई देती हैं। परियां रात में आती हैं, चांदनी रात में आती हैं और परछाइयों की तरह वो दिखाई देती हैं। द सिल्वर टोकन, और उनके पास क्या होता है, कुछ के पास चांदी के टोकन होते हैं, यानी चांदनी जैसी दिखती हैं, या वो जैसे एक परी के हाथ में वो लगी होती है ना, छड़ी लगी होती है, जादू की छड़ी, वो चांदी की बनी होती है, तो ऐसे टोकन्स होते हैं उनके पास चांदी के। एंड द सर्कल्ड ग्रीन, और वो नाच नाच कर हरी घास में गोले बना देती हैं, घेरे बनाकर वो नाचती हैं परियां, तो जो हरी भरी घास है उस पर सर्कल्स बन जाते हैं।
Of virgins visited by angel powers, और तुमने ये सुना होगा कहानियों में कि जो वर्जिन्स होती हैं, जो कुमारी लड़कियां होती हैं, बच्चियां होती हैं, विजिटेड उनसे मिलने आती हैं, बाय एंजल पावर्स यानी फरिश्तों वाली ताकतें, फरिश्ते उनसे मिलने आते हैं, विद गोल्डन क्राउन्स और उन फरिश्तों के सिर पर सोने के मुकुट होते हैं, and wreaths of heavenly flowers और वो रीथ्स माने मालाएं, हार पहने हुए होते हैं, ऑफ हेवनली फ्लावर्स यानी स्वर्ग के फूलों के, इतने खुशबूदार, इतने खूबसूरत फूल होते हैं जो कि धरती पर नहीं पाए जाते, स्वर्ग के जो फूल होते हैं उन्हीं के हार पहने होते हैं। Hear and believe thy own importance know, nor bound thy narrow views to things below. तो हियर सुनो, एंड बिलीव और विश्वास करो, दाई ओन इम्पोर्टेंस तुम अपनी खुद की इम्पोर्टेंस माने अपना महत्व, नो जान लो, तुम अपने बारे में जान लो कि तुम कितनी इम्पोर्टेंट हो। <coughs> नॉर बाउंड यानी बांध कर ना रखो, दाई नैरो व्यूज अपने छोटे विचार, टू थिंग्स बिलो सिर्फ नीचे की चीज़ों से, यानी जो चीज़ें तुम्हें दिखाई दे रही हैं, धरती पर चलती फिरती दिखाई दे रही हैं, सिर्फ वहीं तक अपने थॉट्स तुम लिमिटेड मत रखो, सीमित मत रखो। तुम जान लो बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि धरती पर दिखाई नहीं देती हैं लोगों को, तो तुम इम्पोर्टेंट हो इसलिए तुम्हें बताई जा रही हैं। सम सीक्रेट ट्रूथ्स, कुछ आ, पूरा पढ़ लेते चलिए। Some secret truths from learned pride concealed to maids alone and children are revealed. Some secret truths, कुछ छिपे हुए सच हैं, कुछ रहस्य हैं, कुछ राज हैं, सच्चे राज हैं। फ्रॉम लर्नेड प्राइड, लर्नेड माने जो पढ़े लिखे विद्वान लोग हैं और जिनके अंदर प्राइड है, घमंड है, उन्हें अपनी ज्ञान का, अपनी नॉलेज का, तो उनसे कंसील्ड छिपा कर रखे जाते हैं, उनको नहीं बताए जाते। वो विश्वास भी नहीं करते जो पढ़े लिखे लोग हैं, वो परियों पर या भूत प्रेतों पर, इन सब पर विश्वास नहीं करते, तो उनको ये चीज़ बताई नहीं जाती, उनसे छिपाए जाते हैं, कंसील्ड। और वो बताए किसको जाते हैं? टू मेड्स यानी बच्चियों को, एलोन केवल, एंड चिल्ड्रन और बच्चों को, ए आर रिवील्ड, रिवील्ड माने बताए जाते हैं, उजागर किए जाते हैं वो राज केवल लड़कियों को और बच्चों को, उन्हीं को उजागर किए जाते हैं। तो अक्सर आपने सुना होगा, लड़कियों के मुंह से सुना होगा या बच्चों के मुंह से सुना होगा कि भूत देखे थे। महिलाओं को ही भूत ज़्यादा दिखाई देते हैं, है ना। आप कहीं भी जाएंगे, जैसे कहाँ प्रेतराज सरकार के यहाँ जाएँगे, है ना, जहाँ कहीं भी भूत भगाए जाते हैं ऐसी जगह पर जब आप जाएँगे तो वहाँ आप ये देखेंगे वहाँ महिलाओं की संख्या ज़्यादा है, पुरुषों की संख्या कम है, क्योंकि भूत अक्सर महिलाओं को ही दिखाई देते हैं। तो ये जो सुपरनैचुरल बीइंग्स हैं ये अक्सर महिलाओं को ज़्यादा दिखाई देते हैं, पुरुषों को कम दिखाई देते हैं। तो इसलिए ये जो राज हैं केवल बच्चों को और मेड्स को, कुमारी लड़कियों को, सिर्फ उन्हीं को बताए जाते हैं। पढ़े लिखे विद्वान लोगों को ये सब नहीं बताए जाते। What though no credit doubting wits may give, what though तो क्या हुआ, नो क्रेडिट यानी कोई क्रेडिट नहीं देते, डाउटिंग यानी शक करने वाले, विट्स माने इंटेलिजेंट लोग, मे गिव यानी नहीं देते। तो भूत प्रेतों को, परियों को, फरिश्तों को पढ़े लिखे लोग जो कि हर बात पर शक करते हैं, वो इन बातों को कोई इम्पोर्टेंस नहीं देते, कोई महत्व नहीं देते, कोई क्रेडिट नहीं देते, श्रेय नहीं देते। The fair and innocent shall still believe, know then unnumbered spirits round thee fly. अच्छा, ये ऊपर वाले का था, बिलीव, ये वाला जो कपलेट है यहाँ तक था, है ना। The fair and innocent still shall still believe, यानी जो खूबसूरत हैं, the fair माने खूबसूरत माने कि लड़कियाँ, महिलाएँ, एंड इनोसेंट और जो मासूम बच्चे हैं, शैल स्टिल बिलीव, वो अभी भी, वो फिर भी उन चीज़ों पर विश्वास करते हैं। पढ़े लिखे लोग तो कोई क्रेडिट नहीं देते, लेकिन आ, महिलाएँ, औरतें, लड़कियाँ और बच्चे वो उन पर विश्वास करते हैं। Know then unnumbered spirits round thee fly, the light militia of the lower sky. Know then तो फिर तुम ये जान लो, अननंबर्ड मीन्स असंख्य, स्पिरिट्स आत्माएँ, राउंड दी तुम्हारे चारों ओर, फ्लाई घूमती रहती हैं, उड़ती रहती हैं। द लाइट मिलिशिया, मिलिशिया होती है आर्मी, तो ये जो हल्की सेना है ऑफ द लोअर स्काई, नीचे के आकाश की, तो जो ऊपर वाला स्काई है, अपर स्काई है, उसमें इथेरियल बीइंग्स हैं, इथेरियल स्पिरिट्स हैं, है ना, हेवनली जो सोल्स हैं, स्वर्ग की आत्माएँ हैं, तो उनको इथेरियल कहा जाता है, तो वो अपर स्काई में रहती हैं। ये लाइट मिलिशिया ये लोअर स्काई में रहता है, तो ये तुम्हारे चारों ओर घूमते रहते हैं, उड़ते रहते हैं। These though unseen are ever on the wing, hang over the box and hover round the ring. यानी दीज ये लोग जो के जिनके बारे में बात हो रही है, जिन आत्माओं के बारे में बात हो रही है, जिन फरिश्तों के बारे में बात हो रही है, दो अनसीन, हालाँकि ये दिखाई नहीं देते, are ever on the wing, लेकिन हमेशा ऑन the wing माने उड़ते रहते हैं। Hang over the box, box वो जगह होती है जो सीट्स होती हैं थिएटर में बैठने की दर्शकों की, उनको बॉक्स बोलते हैं। तो हैंग ओवर मंडराती रहती हैं बॉक्स पर, यानी ये जो आत्माएँ हैं बॉक्स पर मंडराती रहती हैं। And hover round the ring, और होवर माने भी मंडराना होता है। राउंड द रिंग यानी जो हाइड पार्क है वहाँ पर एक सर्कुलर रोड है, तो उस पर टहलने वाले टहलते हैं, कुछ लोग उस पर गाड़ी भी चलाते हैं, अपना फैशनेबल तरीके से घूमते हैं वहाँ पर। तो उस रिंग में यानी हाइड पार्क की उस सर्कुलर रोड पर, उस सड़क पर, वहाँ भी मंडराती रहती हैं। अब ये जो आत्माएँ हैं इनको मर तो गई हैं, डेड स्पिरिट्स हैं, लेकिन इनकी जो थिएटर जाने की इच्छा है वो ख़त्म नहीं हुई, हाइड पार्क में घूमने की इच्छा है वो ख़त्म नहीं हुई, तो इसलिए ये वहाँ पर मंडराती रहती हैं। Think what equipage thou hast in air and view with scorn two pages and a chair. Think, तुम सोचो ज़रा, what an equipage, equipage माने अटेंडेंट्स की एक फौज है, पूरी एक सेना है जो तुम्हारी आ, आ, सेवा में हाजिर रहती है। What an equipage thou hast, thou माने तुम, हेस्ट माने हैज, इन एयर हवा में, तो हवा में तुम्हारे पास कितना बड़ा एक फौज है अटेंडेंट्स की, सेवकों की। एंड व्यू विद स्कॉर्न, और तुम तिरस्कार से देखो, है ना, नफरत से देखो। Two pages and a chair, वो जो तुम्हारे दो नौकर हैं, पेजेस माने नौकर, एंड अ चेयर जो एक चेयर है, सेडान चेयर होती है, तो उसको दो लोग कंधे पर उठाकर ले जाते हैं और उसमें बैठकर बड़े घरों की महिलाएँ जाती थीं। तो उनको तुम नफरत से देखो, उनको तुम तिरस्कार से देखो, क्योंकि तुम्हारे पास तो बहुत बड़ी फौज है सेवकों की जो हवा में घूमती रहती है। As now your own our beings were of old, and once enclosed in women's beauteous mold. As now your own, यानी जैसे इस वक्त तुम्हारा खुद का शरीर है। आर बींग्स यानी हमारा भी जो अस्तित्व था, हम भी ऐसे ही थे, वर ऑफ ओल्ड पुराने समय में, यानी आज तो हम सिर्फ स्पिरिट्स हैं, सोल्स हैं, आत्माएँ हैं, लेकिन एक समय ऐसा था जब हम भी तुम्हारी तरह जीती जागती लड़कियाँ थे, महिलाएँ थे।
एंड वंस और एक समय ऐसा था इनक्लोज्ड माने बंद इन वुमेन्स एक महिला के ब्यूटियस माने खूबसूरत मोल्ड माने शरीर में बॉडी में। तो एक वक्त ऐसा था जब हम भी एक औरत की खूबसूरत बॉडी में कैद थे, खूबसूरत जिस्म में कैद थे। Thence by a soft transition we repair from earthly vehicles to those of air. Thence माने वहाँ से, बाय अ सॉफ्ट ट्रांजिशन यानी एक ऐसा सॉफ्ट सा ट्रांजिशन माने चेंज हुआ, ट्रांसफॉर्मेशन हुआ, बदलाव हुआ। We repair कि मतलब हम बदल गए, है ना, हम चेंज हो गए। फ्रॉम अर्थली व्हीकल्स, अर्थली सांसारिक व्हीकल्स बॉडीज से, टू those of air हवा में रहने वाले व्हीकल्स हम बन गए। यानी जो हमारे शरीर सिर्फ धरती पर रह सकते थे, चल सकते थे, हम वो बन गए जो हवा में रहते हैं, हवा में उड़ते हैं। Think not when woman's transient breath is fled that all her vanities at once are dead. Think not, ये मत सोचना, that when जब वुमन्स ट्रांजिएंट ब्रेथ, महिलाओं की ट्रांजिएंट माने जो शॉर्ट लिविंग है, है ना, नश्वर, ब्रेथ माने सांस, is flat गायब हो जाती है, यानी महिलाएँ जब मर जाती हैं, जब उनकी सांस रुक जाती है, तो ये मत सोचना that all her vanities कि उनके सारे घमंड आर एट वंस डेड, वो भी उनके साथ मर जाते हैं। उनकी जो डिज़ायर्स हैं, उनकी जो इच्छा है, उनका जो घमंड है, वो भी उनकी मौत के साथ मर जाता है। ऐसा कभी मत सोचना, वो नहीं मरता, शरीर मर जाता है, आत्मा उनकी नहीं मरती। वो तो वही हमा, हमारे यहाँ भी कहा गया है, कबीरदास जी ने भी कहा है, माया मरी न मन मरा, मर मर गए शरीर, आशा तृष्णा ना मरी, कहे गए दास कबीर। तो भैया ये भी ऐसे ही मानते हैं कि शरीर मर जाता है, लेकिन खासकर औरतों की, औरतों के बारे में कहा है उन्होंने कि उनका जो डिज़ायर्स हैं, उनका जो घमंड है, उनकी जो इच्छाएँ हैं, वो नहीं मरती। Succeeding vanities she still regards and though she plays no more overlooks the cards. Succeeding माने बाद में आने वाली, रहने वाली, वेनिटीज माने डिज़ायर्स, तुच्छताएं, उनकी जो आ, अपने आ, क्या कह सकते हैं, जो प्रवृत्तियां होती हैं वो सब मतलब नहीं मरती। सक्सीडिंग वेनिटीज़ तो आ, आगे जो पैदा होने वाली आ, उनकी इच्छाएं हैं, she still regards, वो अभी भी बनी रहती हैं। एंड दो, और हालांकि she plays no मोर, अब क्योंकि शरीर तो रहा नहीं तो वो खेल नहीं सकती ताश, ओवरलुक्स the cards, लेकिन फिर भी वो ताश के पत्तों में झांकती हैं, दूसरे लोग खेल रहे हैं ताश तो उनको झांकती हैं, निहारती हैं आत्मा के रूप में।
Her joy in gilded chariots when alive and love of ombre after death survive. Her joy, उनको जो खुशी मिलती थी, जो आनंद मिलता था, इन गिल्डेड माने सजे हुए, चैरियट्स रथों में, गाड़ियों में, when alive जब वो जिंदा थीं, एंड लव ऑफ ओम्बर और उनका जो खेल था, ओम्बर एक ताश का खेल है, तीन लोग मिलके खेलते हैं, तो वो जो उनकी रुचि थी ओम्बर खेल में, आफ्टर डेथ सर्वाइव, मौत के बाद भी उनकी वो रुचि बनी रहती है। For when the fair in all their prides expire, to their first elements their souls retire. For क्योंकि, when the fair जब ये खूबसूरत लोग यानी महिलाएं, in their in all their pride यानी अपने पूरे घमंड के साथ, एक्सपायर मर जाती हैं, टू their first elements तो उनके पहले एलिमेंट्स में, यानी जो तत्व उनमें ज़्यादा प्रोमिनेंट होता है, जो एलिमेंट्स हैं, चार एलिमेंट्स बताए गए हैं इनके यहाँ, एक फायर है, वाटर है, अर्थ है और एयर, यानी हवा, पानी, आग और पृथ्वी। अब ये क्योंकि ये लोग निचले वाले सोल्स हैं तो इसलिए इसमें आकाश शामिल नहीं है। वैसे पंच तत्व हैं तो उसमें आकाश और होता है। अब जो आकाश वाले बीइंग हैं वो अलग हैं, है ना, वो इथेरियल बीइंग्स हैं, तो इसलिए यहाँ चार तत्वों की बात हुई है। To their first elements their souls retire, यानी जो एलिमेंट उनका फर्स्ट होता है, यानी कि प्रोमिनेंट होता है, डोमिनेंट होता है, उस तत्व की ओर, उस एलिमेंट की ओर their souls retire, उनकी आत्माएं चली जाती हैं, यानी वो वैसी ही स्पिरिट्स बन जाती हैं। अब बताया गया है किस तरीके से, the spirits of fiery termagants in flame mount up and take salamanders name. तो ये आपको याद रखने हैं, यानी the sprites माने आत्माएं और फायरी टर्माजेंट, फायरी माने जो आग से भरी हुई लड़ाका, टर्माजेंट मतलब औरतें होती हैं, इन फ्लेम वो आग की ओर चली जाती हैं, यानी जो लड़ाका औरतें होती हैं वो आग की ओर चली जाती हैं, माउंट अप, माउंट अप माने जाना, एंड टेक सैलामेंडर्स नेम, और उनका नाम क्या हो जाता है, सैलामेंडर। तो जिन औरतों के अंदर फायर डोमिनेंट होता है, यानी जो चार तत्व इनके हैं उनमें से फायर जिनके अंदर डोमिनेंट होता है वो सैलामेंडर बन जाती हैं। तो आपको ये नोट करना है अपनी नोटबुक में। सॉफ्ट यील्डिंग माइंड्स, सॉफ्ट माने नम, नम्र जो होते हैं, नरम, और यील्डिंग माने सबमिसिव, अपने आप को सौंप देने वाले, आरा, आसान मतलब जो नम, नर्म हृदय होते हैं, माइंड्स दिमाग, टू वाटर ग्लाइड अवे, वो पानी की तरफ ग्लाइड अवे माने सरक जाते हैं।
एंड सिप और सिप करते हैं, पीते हैं विद निम्स जलपरियों के साथ देयर एलिमेंटल टी अपनी तात्विक चाय, यानी जो सॉफ्ट वाली महिलाएँ होती हैं, जिनके दिमाग बड़े नरम होते हैं, जिनके दिल बड़े नरम होते हैं, वो क्या बनती हैं? जलपरियाँ बन जाती हैं, निम्स बन जाती हैं। तो ये आपको याद रखना है, यानी जिनके अंदर वाटर प्रोमिनेंट होता है, वो निम्स बन जाती हैं। The graver prude sinks downward to a gnome. जो ग्रेव यानी गंभीर प्रकृति के होते हैं, प्रूड माने दूरदर्शी होते हैं, होशियार होते हैं और सिंक माने वो डूब जाते हैं, समा जाते हैं डाउनवर्ड नीचे की ओर टू अ नोम, और वो क्या बन जाते हैं? नोम, यानी जिनके अंदर अर्थ वाला जो एलिमेंट है वो प्रोमिनेंट है, वो नोम बन जाते हैं। इन सर्च ऑफ मिसचीफ यानी शैतानी की तलाश में, स्टिल ऑन अर्थ अभी भी धरती पर, टू रोम घूमने निकल जाते हैं, यानी वो धरती पर ही घूमते हैं और नोम नाम से जाने जाते हैं, जो कि जिनके अंदर अर्थ यानी पृथ्वी वाला तत्व प्रोमिनेंट होता है। तो ये आपको नोट करके रखना है। The light ककेट्स, लाइट माने हल्की, ककेट्स माने चुलबुली औरतें होती हैं, आ, कुछ महिलाएँ होती हैं जो कि ज़्यादा से ज़्यादा पुरुषों का ध्यान अपनी ओर खींचना चाहती हैं, तो लाइट ककेट्स बोली जाती हैं वो। तो वो जो हल्की फुल्की उड़ती हुई तितलियाँ टाइप की, इन सिल्फ्स एलोफ्ट रिपेयर, तो वो मरने के बाद क्या बन जाती हैं? सिल्फ में परिवर्तित हो जाती हैं। एंड स्पोर्ट एंड फ्लटर, और वो उछलती कूदती रहती हैं, फ्लटर फड़फड़ाती रहती हैं in the fields of air, यानी हवाई क्षेत्रों में, यानी हवा में उड़ती रहती हैं, तो वो सिल्फ बन जाती हैं। तो जिनके अंदर हवा का तत्व प्रोमिनेंट है वो सिल्फ्स बनती हैं। तो इन चारों का नाम आपको याद रखना है, यही मशीनरी है, ठीक है। सैलामेंडर, निम्फ, नोम और सिल्फ। इस पर अक्सर सवाल आ जाता है, तो ये आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है और इसको नोट भी करना है। अक्सर मशीनरी पे सवाल ज़रूर पूछ लिया जाता है, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस में भी आता है, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस में भी आता है। नो फर्दर यट, आगे और जान लो, चलो पूरा पढ़ते हैं। No further yet whoever fair and chaste rejected mankind is by some sylph embraced. तो नो फर्दर यट, आगे और जान लो, who ever जो कोई भी, फेयर खूबसूरत है, एंड चेस्ट और पवित्र है, रिजेक्ट्स मैनकाइंड यानी किसी पुरुष को रिजेक्ट करती है, दुत्कारती है, उसका तिरस्कार करती है, is by some sylph embraced, उसको किसी न किसी सिल्फ के द्वारा एम्ब्रेस कर लिया जाता है, यानी उसकी देखभाल की जाती है, उसकी सुरक्षा की जाती है। क्योंकि भाई अगर किसी लड़के को किसी लड़की ने रिजेक्ट किया, जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में ही बताया था कि फिर उसके लिए ख़तरा उत्पन्न हो जाता है, यानी लड़का कभी कभी बदला लेने पर उतारू हो जाता है तो जाने क्या कर डाले। तो इसलिए कोई ना कोई सिल्फ उसको एम्ब्रेस कर लेती है, यानी उसकी सुरक्षा में लग जाती है। फॉर स्पिरिट्स, क्योंकि आत्माएँ फ्रीड फ्रॉम मॉरल लॉज, पूरा पढ़ लेते हैं, मैं भूल जाती हूँ, वही तीन शब्द पढ़ के पूरा आ, हम कपलेट पढ़ते हैं। Freed from moral laws with ease assume what sex and what shapes they please. For क्योंकि स्पिरिट्स आत्माएँ, फ्रीड जब वो आज़ाद हो जाती हैं, फ्रॉम मॉरल की बजाय यहाँ मॉर्टल होना चाहिए, मॉर्टल लॉज यानी जो सांसारिक नियम है या जो सांसारिक शरीर है उससे जब वो आज़ाद हो जाती हैं, विद ईज आसानी से एज्यूम अपना लेती हैं, what sex यानी जो भी लिंग यानी स्त्रीलिंग या पुल्लिंग, वो चाहें तो स्त्रीलिंग बन सकती हैं या पुल्लिंग बन सकती हैं, what shapes they please यानी जो भी आकार उनको पसंद होता है वैसा आकार वो अपना लेती हैं। What guards the purity of melting maids in courtly balls and midnight masquerades, यानी what guards कौन है जो सुरक्षा करता है the purity पवित्रता की, ऑफ मेल्टिंग मेड्स यानी वो लड़कियाँ जो पिघल रही होती हैं, यानी बाहों में बेहोश हो रही होती हैं, कहाँ, इन कोर्टली बॉल्स यानी जो बॉल डांस पार्टी होती हैं, एंड मिडनाइट और आधी रात को जो मास्क रेड पार्टी होती है, या मास्क लगा लेते हैं, आपने भी देखा होगा फिल्मों में दिखाते हैं मास्क लगा के डांस करते हैं, समझ में नहीं आता कौन कौन है, तो वो जो आधी रात तक पार्टीज़ होती हैं, मास्क रेड होती है और बाल डांस पार्टी होती हैं, तो उनमें जब लड़कियां लड़कों की बाहों में पिघल रही होती हैं तो उनकी सुरक्षा कौन करता है। Safe from the treacherous friend, the daring spark, the glance by day, the whisper in the dark. Safe माने सुरक्षित रखती हैं, from the treacherous friend, treacherous धोखेबाज, फ्रेंड दोस्त, तो बहुत सारे लवर्स होते हैं जो धोखेबाज होते हैं, ऐसी कंडीशन में वो नाजायज़ फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं। ऐसी पार्टीज़ में अक्सर अखबारों में भी आता है और फिल्मों में भी दिखाते हैं, और आपने सुना भी होगा। तो ऐसे जो धोखेबाज दोस्त हैं उनसे सुरक्षित रखती हैं। The daring spark, daring माने यहाँ बुरे सेंस में है डेयर, डेयर माने वैसे हिम्मत होती है, स्पार्क मतलब उसी लड़के के लिए आया है, तो जो बहुत ज़्यादा हिम्मत दिखाने वाले बुरे सेंस में, यानी ऐसे मतलब उनको डर नहीं लगता कि इसका अंजाम क्या हो सकता है, यानी आज ऐसी लड़की का नाजायज़ फ़ायदा उठा लिया, कल उसके घर वाले तुम्हारा तुम्हें मार भी सकते हैं, मर्डर भी कर सकते हैं, तो वो इस बात से नहीं डरते हैं ना, ऐसा नाजायज़ फ़ायदा उठा लेते हैं।
The glance by day तो दिन में उनकी नज़रों से, उनकी गंदी नज़रों से the whisper in the dark और अंधेरे में वो जो लड़कियों के कानों में फुसफुसाते हैं मतलब वैसी बातें जो कि नहीं कहनी चाहिए लड़कियों से तो उन सब चीज़ों से, उन सब लड़कों से कौन सुरक्षित रखता है इन लड़कियों को? When kind occasion prompts their warm desires when music softens and when dancing fires when जब काइंड अकेजन यानी अकेजन ऐसा होता है, वक्त ऐसा होता है, अवसर ऐसा होता है कि वो काइंड मतलब कि उसके लायक होता है, यानी कि अपॉर्चुनिटी होती है उन लड़कों के पास सिड्यूस करने की लड़कियों को। तो काइंड अकेजन प्रॉम्प्ट्स माने बढ़ावा देती है their warm desires उनकी जो गर्माहट से भरी हुई इच्छाएँ हैं वो जागती हैं, उनको आगे बढ़ाती हैं, बढ़ावा देती हैं। वो टाइम ही ऐसा होता है मतलब रात का समय है और पार्टी चल रही है तो अपॉर्चुनिटी होती है उन लोगों के पास। When music softens जब म्यूज़िक सॉफ्ट होता जाता है, धीमा हो जाता है एंड when dancing fires और जब जो डांस है, जो वो लोग नाच रहे हैं, वो आग लगाता है, उनके बॉडी के अंदर जो पैशंस हैं, उनको जगाता है। Tis but their sylph तो कौन उनकी रक्षा करता है? ये केवल उनकी सिल्फ होती है, उनके, उनकी जो मतलब कि एंजल्स होते हैं, फरिश्ते होते हैं जो उनकी रखवाली करते हैं। Tis but their sylph the wise celestials know यानी वाइज बुद्धिमान सेलेस्टियल माने जो देवता लोग हैं, ऊपर रहने वाले जो आत्माएँ हैं, नो, वो अच्छे से जानती हैं कि उस वक्त उनकी रक्षा कौन करता है, वो सिल्फ्स ही करती हैं। दो, हालाँकि honour is the word with man below, जो नीचे रहने वाले लोग हैं, धरती पर रहने वाले लोग हैं, वो कहते हैं कि सम्मान की जो भावना है लड़की लड़कों के अंदर, उसने उन्हें बचा लिया, इस वक्त अपने रास्ते से भटकने से बचा लिया सम्मान की भावना ने। लेकिन वास्तविकता ये होती है कि जो सिल्फ्स हैं, जो उनको गाइड कर रही हैं, उनके जो एंजल्स हैं, वो उनको बचाते हैं ऐसे समय में भटकने से, वरना वो अपने मार्ग से भटक जाएँगे ऐसे समय में। Some nymphs there are too conscious of their face for life predestined to the gnome's embrace. तो सम निम्स they are यानी कुछ लड़कियाँ हैं जो कि होती हैं टू कॉन्शियस, बहुत ज़्यादा ध्यान देती हैं ऑफ their face, अपने चेहरे पर, यानी अपनी खूबसूरती का बहुत ज़्यादा ख्याल रखती हैं। फॉर लाइफ प्रीडेस्टाइंड यानी वो ज़िंदगी में प्रीडेस्टाइंड यानी उनके भाग्य में बंध जाता है, उनका भाग्य ये सुनिश्चित कर देता है उनके लिए टू the gnomes embrace, कि वो नोम्स के एम्ब्रेस में रहेंगी यानी उनके संरक्षण में रहेंगी, उनकी गार्जियनशिप में रहेंगी। तो जो लड़कियां अपने फेस को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस देती हैं वेटेज देती हैं, उनकी देखभाल, उनकी गार्जियनशिप किसको दी जाती है? नोम्स को दी जाती है। These swell their prospects and exalt their pride when offers are disdained and love denied these ये यानी कि नोम्स जो उनके उनकी गाइडिंग स्पिरिट है, जो उनकी गार्जियन स्पिरिट है नोम, वो क्या करती हैं? These swell वो ऊँचा कर देती हैं, बढ़ावा देती हैं their prospects prospects माने एक्सपेक्टेशंस को कि भाई तुम तो तुम्हारी तो किसी राजा महाराजा से शादी होगी, तुम तो बहुत बड़े घराने में जाओगी। तो these swell their prospects वो उनकी एक्सपेक्टेशंस को बढ़ा, बढ़ावा दे देती हैं। एंड एग्जाल्ट their pride और उनके घमंड को और ऊँचा कर देती हैं। एग्जाल्ट माने और ऊँचा कर देती हैं their pride उनके अंदर के घमंड को। When offers are disdained और ऐसे में वो इतनी घमंडी हो जाती हैं लड़कियाँ कि ऑफर्स जो आते हैं, शादी के जो प्रपोजल आते हैं, मैरिज प्रपोजल, उनको वो डिसडेन करती हैं, उनसे वो नफरत करती हैं, ठुकरा देती हैं एंड लव डिनाइड और जितने भी लड़के अपना प्रेम प्रस्ताव लेके आते हैं, मोहब्बत का इजहार करते हैं उनसे, उनको वो डिनाई कर देती हैं, उनके मोहब्बत के इजहार को वो ठुकरा देती हैं कि नहीं हाँ मैं तुमसे मोहब्बत नहीं करनी, तुम भी नहीं, तुम भी नहीं, तुम भी नहीं, क्योंकि उनके दिमाग में कोई राजा, राजकुमार, महाराजा होता है। Then gay ideas crowd the vacant brain तब फिर क्या होता है? गे माने श्रृंखलता से भरे हुए, शैतानी से भरे हुए, है ना, बदमाशी से भरे हुए आइडियाज़, विचार, क्राउड इकट्ठे हो जाते हैं the vacant brain, उनके खाली दिमाग में। करना धरना तो कुछ है नहीं, है ना, बर्तन उनको मांजने नहीं, झाड़ू पोछा उनको करना नहीं है, है ना, रोटी उनको बनानी नहीं है, तो वैकेंट ब्रेन है, पढ़ना लिखना तो बिल्कुल ही नहीं है। तो खाली दिमाग शैतान का घर होता है, तो उनके दिमाग में फिर वो शैतानी से भरे हुए विचार आते हैं। While peers and dukes and all their sweeping train, तो फिर क्या होता है, पियर्स, ड्यूक्स, ये जितने लोग होते हैं, and all their sweeping train, और उनके जितने स्वीपिंग ट्रेन का मतलब जो उनके फॉलोअर्स होते हैं, उनके जो सारे अनुयायी होते हैं, आ, वो सब क्या है, and garters, stars and coronets appear and in soft sounds your grace salutes their ear. तो उनके दिमाग में ऐसे लोग आते हैं, ड्यूक मतलब नवाब आप कह सकते हैं, है ना, पियर्स भी बड़े संभ्रांत परिवार के, बड़े ऊँचे घराने के लोग होते हैं, तो वो लोग और उनके अनुयायी उनके सपनों में आते हैं। And garters and stars and coronets, तो आप ये सारी निशानियाँ होती हैं जब कोई व्यक्ति किसी को सम्मान दिया जाता है, जैसे कि स्टार्स लगाए जाते हैं आपने पुलिस वालों के वर्दी पे स्टार्स देखे होंगे कोरोनेट्स मुकुट होते हैं, गार्टर्स, यही सारी निशानियाँ होती हैं, सम्मान की चीज़ें होती हैं। तो वो सब कुछ उनको दिखता है, यानी बड़े बड़े लोग जिनके जिनको राजा के द्वारा सम्मानित किया गया है, जिनको बड़ी बड़ी पदवियाँ दी हुई हैं बड़े बड़े सम्मान मिले हैं वो लोग उनके सपनों में आते हैं। एंड इन सॉफ्ट साउंड्स और बड़ी नर्म आवाज़ में योर ग्रेस यानी आप महारानी सैल्यूट दे रही है। इन ऐसी आवाज़ उनके कानों को सैल्यूट करती है, उनके कानों में गूंजती है कि उनको कैसे संबोधित किया जा रहा है, कैसे एड्रेस किया जा रहा है, योर ग्रेस, आप महारानी, है ना। तो ऐसा उनके सपनों में आता है और वो सामान्य लड़कों को, उनके प्रस्तावों को, उनको प्रपोजल्स को ठुकराती रहती हैं। It is these that early taint the female soul. इसमें टेंट की जगह एक दो जगह ट्रेनिंग दिया हुआ, ट्रेन दिया हुआ है। तो it is these यानी यही वो आत्माएँ होती हैं, यही वो स्पिरिट्स होती हैं that early जो कि समय से पहले जल्दी ही, ट्रेन और टेंट दोनों ही, दोनों के ही मतलब आप निकाल सकते हैं। टेंट माने धब्बा लगा देना होता है और ट्रेन माने प्रशिक्षण देना होता है। तो कि यही वो आत्माएँ हैं जो कि जल्दी धब्बा लगा देती हैं या फिर जो जल्दी प्रशिक्षण दे देती हैं। The female soul यानी लड़कियों की आत्माओं को। Instruct the eyes of young coquettes to roll. Instruct माने एजुकेट करती हैं, सिखाती हैं, टीच करती हैं the eyes of young coquettes, आँखों को, किनके, यंग जो लड़कियाँ हैं, युवतियाँ हैं, ककेट्स मैंने आपको बताया था वो लड़कियाँ जो कि ज़्यादा से ज़्यादा लड़कों का ध्यान अपनी ओर खींचना चाहती हैं, तितलियाँ टाइप की होती हैं, है ना, चुलबुली टाइप की लड़कियाँ। तो टू रोल माने घुमाना, दाएँ बाएँ अपनी आँखों को घुमाना, तो ये उनको सिखाती हैं, ये नोम्स उनको ये कला सिखाती हैं कि कैसे अपनी आँखों को घुमाया जाए, कैसे लड़कों को फंसाया जाए, अपनी ओर खींचा जाए, आकर्षित किया जाए, अट्रैक्ट किया जाए, तो ये उनको सिखाती हैं। टीच इन्फेंट चीक्स, और वो मतलब इन बच्चियों के गालों को सिखाती हैं, a hidden blush to know and little hearts to flutter at a beau. तो इन बच्चियों के गालों को क्या सिखाती हैं, अ हिडन ब्लश, ये जो छिपा हुआ लालिमा है, ब्लश है, जब शर्माती हैं लड़कियां तो उनके गाल लाल हो जाते हैं, उसको ब्लश कहते हैं। टू नो यानी उसके बारे में जाने। तो इन छोटी छोटी बच्चियों को शुरू से ही वो ट्रेनिंग देती हैं कि कैसे अपने गालों पर लालिमा लाई जाए, कैसे शर्माया जाए। एंड लिटिल हार्ट्स, और छोटे छोटे दिलों को वो ये सिखाती हैं टू फ्लटर, कि कैसे फड़फड़ाया जाए, एट अ बो यानी लड़कों को देखकर, बो माने लड़का होता है, तो कैसे खूबसूरत हैंडसम लड़कों को, जो रिच लड़के हैं उनको दौलतमंद लड़कों को, खूबसूरत लड़कों को कैसे फंसाया जाए, कैसे उनका दिल फड़फड़ाए उन लड़कों की ओर। Oft when the world imagines women stray, the sylphs through mystic mazes guide their way. Oft अक्सर, व्हेन जब, द वर्ल्ड ये संसार, इमेजिन्स कल्पना करता है, विमेन कि महिलाएँ स्ट्रे माने अपने मार्ग से भटक गई हैं, यानी जब लड़कियाँ अपने मार्ग से भटक जाती हैं या बदचलनी का शिकार हो जाती हैं तो लोगों को लगता है कि ऐसा औरतों ने किया है, ऐसा लड़कियों ने किया है, लेकिन होता क्या है, the sylphs through mystic mazes guide their way. तो ऐसे में जो सिल्फ्स हैं, जो आत्माएँ हैं, थ्रू मिस्टिक मेजेस, यानी जो मिस्टिक माने रहस्यमयी, मेजेस माने जो एक होती है ना आड़ी टेढ़ी सा रास्ता होता है, भूल भुलैया होती है, जैसे जंतर मंतर आपने देखा हो तो, तो mystic maze guide their way, तो उन भूल भुलैयों से उनका रास्ता उनको दिखाते हैं, सिल्फ्स दिखाते हैं। Through all the giddy circle they pursue and old impertinence expel by new. तो through all the giddy circles, giddy माने जहाँ चक्कर आ जाए, सर्कल्स माने गोल गोल जो रास्ता है, घेरे हैं, दे परस्यू वो उनके पीछे पीछे चलते हैं, उनके साथ साथ चलते हैं। ये जो आत्माएँ हैं वो उन लड़कियों के, उन महिलाओं के साथ साथ चलती हैं। एंड ओल्ड इम्पर्टिनेंस एक्सपेल, और जो पुरानी इम्पर्टिनेंस है, जो हाँ उनके अंदर की शरारत है, बदतमीजी है, शोखी है, जो भी आप कहना चाहें, तो उसको एक्सपेल बाहर कर देते हैं बाय न्यू, यानी नई शोखी, नई शरारत उनके दिल में डाल देते हैं। एक शरारत को बाहर निकालते हैं और दूसरी शरारत उनके दिल में डाल देते हैं, तो शरारतें ख़त्म नहीं होती उनकी। What tender maid but must a victim fall to one man's treat but for another's ball. What tender maid यानी वो कौन सी नर्म दिल वाली लड़की है, but must a victim fall. यहाँ नॉट नहीं आया है, लेकिन इसका मतलब निगेटिव निकलेगा कि जो शिकार ना बने, है ना, but must a victim fall, जो ऐसी कौन सी नर्म दिल वाली लड़की है जो शिकार ना बने, किस चीज़ की, जो वन मैन ट्रीट, एक पुरुष की दावत की, यानी किसी ने ट्रीट दी, दावत दी कि भाई आओ ज़रा मेरे पास साथ आओ, आ, लंच करते हैं आज, ज़रा कॉफ़ी पीते हैं चला, तो एक आदमी की जो ट्रीट है उसका शिकार न बने, बट फॉर अनदर्स बॉल, और किसी एक दूसरे ने इनवाइट किया कि चलो भाई ज़रा बॉल डांस पार्टी में चलते हैं, तो कौन सी ऐसी लड़की है जिसका दिल नरम हो, सॉफ्ट हो और वो इसका शिकार ना बने ऐसे इनविटेशन का।
When Florio speaks, what virgin could withstand if gentle Damon did not squeeze her hand? जब फ्लोरियो बोलता है तो कौन सी ऐसी लड़की है, what virgin, कौन सी ऐसी लड़की है, could withstand, withstand means resist, यानी अपने आप को संभाल सके, अपने आप को रोक सके, अपने आप को कंट्रोल कर सके। तो कौन सी ऐसी लड़की है जो फ्लोरियो को बोलते हुए सुनकर अपने आप को कंट्रोल कर सके, अपने आप को नियंत्रण में रख सके? और वो तो तभी हो सकता है भैया, वो तो उसके मतलब रेजिस्ट तभी कर सकती है जबकि if gentle Damon did not squeeze her hand, जब तक कि डेमन जो कि दूसरा एक और हैंडसम लड़का है वो आके उसके हाथ को स्क्वीज़ ना कर दे, आके मतलब जब फ्लोरियो बोल रहा है तो दिल उसकी तरफ उड़ा जा रहा, उड़ा जा रहा, कंट्रोल नहीं हो रहा। और वो दिल कब कंट्रोल होगा? जब डेमन आएगा और उसका हाथ थाम लेगा, उसको आके दबा देगा, तो फिर फ्लोरियो क्या बोल रहा है वो वो भूल जाएगी, है ना। तो सिर्फ तभी रजिस्ट कर सकती है जब डेमन आ जाए, यानी एक लड़के को वो तभी छोड़ सकती है जब दूसरा लड़का सामने हो और भी हैंडसम। विद नोट करते जाइएगा कि मतलब हम सोच भी नहीं सकते आ, इतनी ज़्यादा इस तरीके की चीज़ भैया, और वो भी एटीन सेंचुरी में सोचिए, आज से कितने सालों पहले से, मतलब शताब्दियों पहले। <sighs> तो आगे बढ़ते हैं। With varying vanities from every heart they shift the moving toy shop of their heart. वाह वाह, क्या बात है। Moving toy shop of their heart, note कीजिएगा, ये मैंने अंडरलाइन क्यों नहीं किया है, आ, तो आप इसको नोट कर लीजिएगा कि जो लड़कियों के दिल हैं वो चलती फिरती टॉय शॉप हैं, खिलौनों की दुकानें हैं। विद वेरिंग वैनिटीज़, यानी वेरिंग माने वेरियस, विविध, वैनिटीज़ यही आलतू फालतू की चीज़ें, पैटी थिंग्स, तो विविध प्रकार की ये तुच्छ चीज़ें, फ्रॉम एवरी पार्ट, हर तरफ से, कहीं इधर से कहीं उधर से, कभी इस लड़के से कभी उधर लड़, इस लड़के से, दे शिफ्ट यानी वो घुमाती रहती हैं, द मूविंग टॉय शॉप, चलती फिरती खिलौना की दुकान, ऑफ their heart, अपने दिल की। तो उनका जो दिल है वो चलती फिरती खिलौनों की दुकान है। एक खिलौना इधर से लिया, एक खिलौना उधर से लिया, कभी इस खिलौने को तोड़ दिया, कभी इस लड़के का दिल तोड़ दिया, कभी उस लड़के का दिल तोड़ दिया, तो ये चलता रहता है। Where wigs with wigs and sword knots, sword knots strive, bow banish bow and coaches coaches drive. और भैया क्या भयंकर युद्ध होता है है ना? एक युद्ध का वर्णन है इलियड में। इलियड और ओडिसी से आप परिचित होंगे, होमर के महाकाव्य हैं। तो उनमें जो ट्रॉय का युद्ध था, उसका बड़े विस्तार से वर्णन है और बड़े लार्ज स्केल पर वर्णन है कि वहाँ शील्ड से शील्ड टकराती है, हेलमेट से हेलमेट टकराता है और शस्त्र से शस्त्र, तलवार से तलवार टकराती है, भाले से भाला टकराता है। तो बड़ा विशाल वर्णन है। आपने महाभारत का युद्ध अगर देखा हो टीवी पर बी आर चोपड़ा वाला जो सीरियल है वो देखा हो, और बहुत सारे सीरियल आते रहते हैं। अब तो पोरस आया था, पोरस में खूब युद्ध दिखाया गया था। तो वहाँ जैसे टकराते हैं आपस में, तलवारें टकराती हैं, भाले टकराते हैं, वैसे ही यहाँ देखिए तो क्या टकरा रहा है। Where wigs with wigs, wig जो सिर पे पहनी जाती है, अलग अलग बालों की स्टाइल होते हैं, तो अलग अलग स्टाइल के बालों की विग पहनी जाती है। कभी तो लोग गंजे होते हैं इसलिए पहनते हैं विग, और कुछ लोग के बाल होते हैं फिर भी विग पहनते हैं स्टाइलिश, जैसे कि कुछ लाल बालों की विग पहनते हैं, तो अलग अलग टाइप के विग पहनते हैं। तो विग से विग टकराती है, we are wig with wigs. और कौन क्या टकराता है? Sword knots, sword knots strive. Sword knot मतलब जो तलवार की मूठ है ना, उस पर रिबन बांधे जाते हैं, तो वो सोर्ड नोट्स से सोर्ड नोट टकराती है, तलवार से तलवार नहीं टकराती, बल्कि तलवार की मूठ पे जो रिबन बंधे हुए हैं वो एक दूसरे से टकराते हैं, किसकी तलवार ज़्यादा खूबसूरत है। बो बेनिश बो, एक छैला दूसरे छैला को बाहर कर देता है। बेनिश माने देश निकाला देना, और वो होते हैं छल छबीले लड़के, हैंडसम जो यंग मैन होते हैं। तो एक छैला बाबू दूसरे छैला बाबू को बाहर कर देता है। एंड कोचेस, कोचेस ड्राइव, और जो कोच माने सजी धजी गाड़ियाँ होती हैं। अभी तो क्या है कि गर्लफ्रेंड को काय में लेके घूमेंगे, कार में लेके घूमेंगे, है ना। अगर किसी के पास अल्टो है बेचारे के पास और सामने से आ गया ऑडी वाला, तो अल्टो वाले के साथ कौन जाएगी, ऑडी वाले के साथ घूमने निकल जाएगी। तो फिर क्या है, यहाँ भी वही कंपटीशन था कि किसका कोच जो गाड़ी है वो ज़्यादा सजी धजी है, ज़्यादा खूबसूरत है, तो एक कोच दूसरे कोच को बाहर कर देता है लड़ाई से, यानी वो जीत जाता है। This erring mortals levity may call, O blind to truth the sylphs contrive it all. तो दिस, इस चीज़ को, ये जो युद्ध हो रहा है इसको एरिंग मॉर्टल्स, एरिंग माने गलती करने वाले, मॉर्टल्स माने इंसान, लेविटी कह सकते हैं, आवारापन कह सकते हैं, इमोरलिटी कह सकते हैं, अनैतिकता कह सकते हैं, आ, लेकिन ओ ब्लाइंड टू ट्रुथ, अरे ये वो तो अंधे हैं, यानी उनको सच दिखाई नहीं दे रहा, सच के प्रति वो अंधे हैं। The sylphs contrive it all, ये सब तो ये परियाँ करती हैं, उन, उनका षड्यंत्र है। कंट्राइव माने कॉन्स्पायर करना, षड्यंत्र रचना, तो ये सब तो परियाँ करती हैं।
ऑफ these एम आई, इन्हीं में से एक मैं हूँ। तो जो सपने में हैंडसम युवक दिख रहा है वो वास्तव में एरियल है, है ना, वो अब अपना परिचय दे रहा है। Of these am I who thy protection claim, जो कि तुम्हारी सुरक्षा का दावा करता हूँ, यानी मैं तुम्हारी सुरक्षा में रहता हूँ। अ वॉचफुल स्प्राइट, मैं तुम्हारी वॉच मतलब तुम्हारे ऊपर नज़र रखने वाला, तुम्हारी सुरक्षा करने वाला, तुम्हारी देखभाल करने वाला एक स्प्राइट, एक आत्मा हूँ। And Ariel is my name, और मेरा नाम एरियल है। लेट, अभी अभी, एज I range, जब मैं घूम रहा था, the crystal wilds of air, crystal माने क्लियर, वाइल्ड्स जंगल होते हैं, ऑफ एयर हवा के, तो मतलब मैं जब आ, साफ हवा में, खुली हवा में घूम रहा था अभी अभी, इन द क्लियर मिरर, तो स्पष्ट आईने में, शीशे में, ऑफ दाई रूलिंग स्टार, तुम्हारा जो रूलिंग स्टार है, यानी जो तुम्हारा, तुम्हारे भाग्य का जो सितारा है, उसके आईने में, उसके साफ आईने में, स्पष्ट आईने में, आई सो, मैंने देखा, अलास, हाय, सम ड्रेड इवेंट इम्पेंड, कोई ड्रेड माने भयानक, इवेंट घटना, इम्पेंड माने होने वाली है। Ere to the main this morning sun descend, ere इससे पहले के, टू the main माने समुद्र की ओर, दिस मॉर्निंग सन, ये जो सुबह का सूरज है, डिसेंड उतरेगा, इससे पहले कि ये सुबह का सूरज उतरेगा यानी समुद्र की ओर जाएगा, ये सनसेट होगा, सूर्यास्त होगा, उससे पहले कोई घटना, कोई दुर्घटना तुम्हारे साथ होने वाली है। But heaven reveals not what or how or where, warned by the sylph, O pious maid beware. But heaven reveals not, लेकिन स्वर्ग ने ये नहीं बताया, भाग्य ने ये नहीं बताया, नसीब ने, किस्मत ने ये नहीं बताया, व्हाट कि वो क्या होगी, हाउ कैसे होगी, और वेयर और कहाँ होगी। एक कोई एक्सीडेंट, दुर्घटना होगी, लेकिन कहाँ, कैसे, कब होगी, ये नसीब ने नहीं बताया। वॉर्न्ड बाय द सिल्फ, परियों ने, फरिश्तों ने तुमको चेतावनी दे दी है। ओ पायस मेड, अरे ओ पवित्र कन्या, बिवेयर, तुम सावधान रहना। This to disclose is all thy guardian can, beware of all but most beware of man. This to disclose, ये बताने के लिए, यही बताने का काम, is all है जो कुछ भी है, दाई गार्जियन कैन, यानी मैं जो कि तुम्हारा गार्जियन हूँ, तुम्हारा संरक्षक हूँ, मैं तुम्हें केवल यही बता सकता हूँ, यही बताने का काम मैं कर सकता हूँ। बिवेयर ऑफ ऑल, सभी से सावधान रहना, But most beware of man लेकिन सबसे ज़्यादा तुम पुरुष यानी मर्दों से सावधान रहना। आज कोई मर्द तुम्हारे साथ कोई गुस्ताखी करने वाला है तो मर्द से सावधान रहना। He said उसने कहा, इतना कहा, इतना ही कह पाया, तब तक हुआ क्या? वैन शौक, अब इस, ये नया एक कैरेक्टर है, इससे आप परिचित होइए, इससे मिलिए जरा। ये शौक कौन है? ये लैब डॉग है जो पालतू कुत्ता है, वही कुत्ता कैसे कह सकते हैं, ये तो जो भी हैं शौक ही कहलाएँगे। तो शौक जो हैं उन्होंने क्या किया, उन, उनके पास बड़े राइट्स होते हैं। देखिए, who thought, जिसने सोचा, she slept to long, कि बेलिंडा बहुत ज़्यादा देर तक सो रही है। लीप्ड अप, तो उछल कर कूद कर बिस्तर पर चढ़ गया। एंड वेक्ड his mistress, और अपनी मालकिन को जगाया। और कैसे जगाया? विद his टंग, अपनी जीभ से, यानी वो अपनी जीभ से उनको चाट सकता है, है ना, उनके फेस पे चाट लिया और जगा दिया। अरे जगो भाई। It was then, Belinda, if report say true, thy eyes first opened on a billet doux. This was it was then, ये तभी ये हुआ Belinda, if report say true, अगर जो रिपोर्ट कहती हैं वो सच हैं, तो तभी ये हुआ दाई आईज, कि तुम्हारी आंखें, तुम्हारी नजरें फर्स्ट ओपन्ड, पहली बार पड़ी on a billet doux. Billet doux love letter भी लिख सकते थे इसकी जगह, अब लेकिन भाई Alexander Pope है, लव लेटर कैसे लिख देंगे, क्या लिखेंगे? बिलेडू। तुम्हारी नजर पड़ी एक प्रेम पत्र पर, एक लव लेटर पर। Wounds, charms and ardors were no sooner read, but all the vision vanished from thy head. अब उस लव लेटर में क्या लिखा हुआ है भैया? जो खूबसूरत लड़कियां हैं वो तो आंखों से गोली मारती हैं और उनकी तो हर चीज़ घायल करती है आ, उनके आशिकों को। तो वही सब कुछ लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है? वूंड्स, घाव, चार्म्स, चार्म होता है जादू, एंड आर्डर्स और प्रेम, लव, मोहब्बत। तो ये सारी चीज़ें लिखी हुई थी कि तुम्हारी नज़रों ने मुझको घायल कर दिया है, तुम्हारे हुस्न ने मुझ पे जादू कर दिया है, मैं तुम्हारी मोहब्बत में डूब गया हूँ। तो ये सारी चीज़ें वर नो सूनर रेड, जैसे ही पढ़ी गईं, बट ऑल the vision, वैसे ही सारा सपना वैनिश्ड, गायब हो गया, फ्रॉम दाई हेड, तुम्हारे सिर से, तुम्हारे दिमाग से। तो कितनी कैसी है इनकी मेमोरी, देख रहे हैं, शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस, गजनी है पूरी, कि अभी अभी सपना देखा है, है ना, तो जैसे ही इस पर नज़र पड़ी और इस प्रेम पत्र को पढ़ा और ये सारी चीज़ें पढ़ी, उनके आशिक ने क्या क्या लिखा है तो अभी अभी जो सपना देखा था वो गायब हो गया उनके दिमाग से। And now unveiled, the toilet stands displayed, each silver vase in mystic order laid. अब देखिए सुबह उठकर कौन सा महान कार्य करती हैं ये बेटियाँ। आहा, अठारहवीं शताब्दी के उच्च वर्ग की, उच्च कुल की लड़कियाँ क्या काम करती हैं सुबह सुबह उठकर। एंड now और अब अनवेल्ड माने खुल गया, द टॉयलेट, टॉयलेट माने प्रसाधन, यानी जो मेकअप का उनका बक्सा है, उनकी जो ड्रेसिंग टेबल है वो अब खुल गई। स्टैंड्स खड़ी हुई है, डिस्प्लेड यानी सामने दिखाई दे रही है, डिस्प्ले पे लगी हुई है, यानी खोला गया अब उनका ड्रेसिंग टेबल खोली गई, प्रसाधन सामग्री खोली गई। ईच सिल्वर वॉज, हाँ उसमें क्या था, चांदी की डिबियाँ थी, वॉज थे यानी डिबियाँ ही आप कह सकते हैं, बक्से छोटे छोटे कह सकते हैं। तो हर चांदी का छोटा सा बक्सा इन मिस्टिक ऑर्डर, बड़े रहस्यमयी तरीके से लेड रखा हुआ था, मतलब बड़े ढंग से सजाए हुए रखे हुए थे चांदी के छोटे छोटे डिब्बी डिब्बे बक्से, जिनमें कि उनकी मेकअप की सामग्री थी, मेकअप की चीज़ें थीं। First robed in white the nymph intent adores, with head uncovered the cosmetic powers. तो अब सबसे पहले क्या किया, फर्स्ट सबसे पहले रोब्ड माने पहनकर, इन वाइट सफ़ेद रंग के कपड़े, यानी ये परियों का रंग होता है, ये फरिश्तों का रंग होता है, सफ़ेद रंग जो होता है फरिश्तों का, परियों का होता है। तो सफ़ेद रंग के कपड़े पहनकर द निम्फ, इस परी ने, इस लड़की ने, इंटेंट एडोर्स, इंटेंट माने बड़ी श्रद्धा से, एडोर माने पूजा की, विद हेड अनकवर्ड अपने खुले हुए सिर से, द कॉस्मेटिक पावर्स जो खूबसूरती की देवियाँ हैं, शक्तियाँ हैं, उनको सिर झुकाया है ना। कॉस्मेटिक जो मतलब प्रसाधन की, मेकअप की जो ताकतें हैं, शक्तियाँ हैं, उनको प्रणाम किया, उनको सलाम किया, उनकी प्रार्थना की। A heavenly image in the glass appears, और देखिए तो आईने में क्या दिखाई दिया, अ हेवनली इमेज, एक जन्नत की तस्वीर, यानी जन्नत से आई हुई कोई परी हो, जैसे कोई देवी हो, उसकी तस्वीर इन द ग्लास आईने में अपीयर्स दिखाई दी। तो किसकी तस्वीर है? खुद बेलिंडा की।
टू that और उस तस्वीर के सामने she bends वो झुकती है, यानी अपनी ही इमेज के सामने वो इतनी मंत्रमुग्ध है कि उसे, वो अपने आप को ही एक देवी मान रही है जो कि स्वर्ग से आई है और उसके सामने वो झुक रही है। To that her eyes she rears उसके सामने अपनी नज़रें वो झुकाती है, उसको वो प्रणाम करती है, उसको वो सलाम करती है। The inferior priestess अब उस देवी की एक प्रीस्टेस तो वो खुद है, बेलिंडा, जो कि आईने में दिखाई दे रही देवी है तो उसकी पूजा करने वाली एक देवी तो वो खुद है और दूसरी इंफीरियर प्रीस्टेस है। At her altar side inferior माने निम्न कोटि की प्रीस्टेस पुजारन है। एट हर ऑल्टर्स ऑल्टर वो वेदी है, यानी जहाँ पर ये सारी मेकअप की चीज़ें रखी हुई हैं तो उस ड्रेसिंग टेबल की साइड पर एक और को ट्रेम्बलिंग कांपते हुए बिगिंस शुरू करती है the sacred rites जो पवित्र संस्कार हैं ऑफ़ प्राइड घमंड के, गर्व के, यानी खूबसूरती के। तो जो पवित्र काम है, जो अनुष्ठान है, वो शुरू किया जाता है। तो एक मुख्य पुजारन है और एक साथ में दूसरी पुजारन है, उसका नाम अभी आएगा। यानी बेलिंडा की जो मेड है है ना, नौकरानी है, सेविका है, वो भी उसको सजा रही है। Unnumbered treasures ope at once and here the various offerings of the world appear. Unnumbered treasures मतलब कि असंख्य खजाने ओप खुलते हैं एट वंस एकदम से। एंड here और यहाँ द वेरियस ऑफरिंग्स विभिन्न प्रकार की ऑफरिंग्स होती हैं जो ईश्वर को दी जाती है मतलब जो अर्पण किया जाता है, प्रसाद दिया जाता है तो विविध प्रकार का प्रसाद ऑफ़ द वर्ल्ड संसार का एपियर यहाँ दिखाई देता है। From each she nicely culls with curious toil and decks the goddess with the glittering spoil. From each यानी हर एक डिब्बी में से she nicely culls वो बड़े सावधानी से चुनती है, निकालती है विद क्यूरियस टॉयल बड़ी आ, सावधान टॉयल माने परिश्रम होता है आ, तो बड़े मेहनत से एक एक चीज़ को चुनती है, निकालती है एंड डेक्स और सजाती है the goddess देवी को with the glittering spoil. Glittering माने चमचमाते हुए स्पॉइल खजाने से, तो जो चमचमाता हुआ खजाना है, जो आभूषण है, उन सबसे सजाती है।
This casket India's glowing gems unlocks and all Arabia breathes from yonder box. अब ये जो कास्केट है, ये जो डिब्बा है, बक्सा है, इसमें से क्या निकला? इंडियाज ग्लोइंग जेम्स, भारत के चमकते हुए जवाहरात। भारत को जरूर लूटा है, देखो कब से लूटा है, कब तक लूटा है, हे भगवान। तो भारत के चमकते हुए जवाहरात इस डिब्बे में से निकले और एंड ऑल द अरेबिया, और अरब का, अरब में क्या है, इत्र बहुत बनता है, तो पूरा अरब ब्रीथ्स माने महक रहा है फ्रॉम योंडर बॉक्स, वो जो सामने वाला बक्सा है उसमें से पूरा अरब महक रहा है। The tortoise here and elephant unite. अब यहाँ पर देखो कछुआ और हाथी मिल गए हैं। यहाँ पर आकर एक ड्रेसिंग टेबल पे आके कछुआ और हाथी यूनाइट हो गए हैं, मिल गए हैं। वो कैसे? ट्रांसफॉर्म टू कोम्स, और वो मिलकर क्या बन गए हैं? ट्रांसफॉर्म माने बदल गए हैं, टू कोम्स कंघी में। तो जो कुछ कंघी हैं, एक कंघी बनी हुई है टॉर्टोइज शेल की, यानी कछुए का जो ऊपर वाला खोल होता है बड़ा मजबूत होता है, तो एक कंघी उसकी बनी हुई है। और एलिफेंट यानी जो हाथी दांत होता है, एक कंघी उसकी बनी हुई है। Transform to combs the speckled and the white. Speckled यानी जो स्पॉटेड है, जो टॉर्टोइज का खोल है वो स्पेकल्ड है, उस पर धारियां बने हुए हैं, इस पर स्पॉट्स बने हुए हैं। और जो हाथी दांत है वो वाइट है, सफ़ेद है। तो ऐसे ऐसे कंघे हैं। Here files of pins extend their shining rows, puffs, powders, patches, baubles, billets do. और क्या क्या है भैया? Here files of pins, जो हेयर पिन होती हैं, बहुत सारी पंक्तियां हैं उसकी, रोज हैं। Files of pins extend their shining rows, उनकी चमचमाती हुई कतारें फैली हुई हैं हेयर पिन्स की, है ना, चिमटी होती हैं बालों की, चिमटियों की चमचमाती हुई कतारें फैली हुई हैं। Puffs, powders, patches, baubles, billet doux. और क्या है? पफ्स हैं, वो देखे होंगे आपने, पाउडर लगाते हैं, पफ से लगाया जाता है। पैचेस हैं, रेशम के वो पैचेस आते हैं कि कहीं कोई निशान है चेहरे पर तो उसको छिपाने के लिए पैच वर्क किया जाता है उससे। बिबल्स और बिलेडू, अब ये बिबल ट्रिंकलेट्स होते हैं, सजावट की चीज़ें हैं, और बिलेडू तो इससे तो आप पहले ही परिचित हैं, लव लेटर हैं, तो ये सारी चीज़ें वहाँ पर हैं। Now awful beauty puts on all its arms and fair each moment rises in her charms.
नाउ अब ऑफुल ब्यूटी यानी जो ख़तरनाक, भयानक खूबसूरती है पुट्स ऑन अब वो धारण कर लेती है ऑल इट्स आर्म्स अपने सारे अस्त्र, शस्त्र, हथियार। यानी जैसे कोई सैनिक निकलता है ना सज धज के पूरा तीर, तलवार और भाला और तरकश और तीर कमान मतलब धनुष सब धारण करके निकलता है ना, सारे हथियार, सारे शस्त्र, वैसे ही ये भयानक, खतरनाक खूबसूरती अपने सारे शस्त्र धारण करती है। The fair each moment rises और जो खूबसूरती है, जो खूबसूरत है ईच मोमेंट हर पल राइजेस ऊँचा उठती जाती है इन हर चार्म्स अपने जादू में, अपने आकर्षण में, यानी हर जो जो पल निकलता जा रहा है उसके साथ उसका जादू, उसका आकर्षण बढ़ता जा रहा है। रिपेयर्स हर स्माइल्स वो अपनी स्माइल को रिपेयर करती है, देखती है कि स्माइल सही से दिखाई दे रही है कि नहीं, जब वो स्माइल करती है तो कैसी लग रही है तो जैसे लिपस्टिक को उसी हिसाब से शेप देती है। अवेकन्स एवरी ग्रेस और अवेकन जगाती है एवरी ग्रेस हर खूबसूरती को अपनी एक एक चीज़ की, आँखों की, नाक की आईब्रो की लिप्स की, हर चीज़ की खूबसूरती को जगाती है वो। एंड कॉल्स फोर्थ और बुलाती है ऑल the wonders सारे आश्चर्यों को ऑफ़ हर फेस जो उसके चेहरे के हैं, है ना? तो अलग अलग फेशियल एक्सप्रेशंस होते हैं तो वो सब करके देखती है कि कैसी लगेगी, जब मुस्कुराएगी तो कैसी लगेगी, है ना? थोड़ा सा अपना होठ इधर करेगी तो कैसी लगेगी। तो वो सारे जो उसके फेस के वंडर्स हैं, फेशियल एक्सप्रेशंस हैं, उनको वो देखती है, बुला के चेक करती है। Sees by degrees a purer blush arise and keener lightnings quicken in her eyes. Sees वो देखती है बाय डिग्रीज धीरे धीरे अ प्योरर ब्लश, एक एकदम से विशुद्ध ब्लश माने शर्माहट एराइज पैदा होती है, यानी लाल रंग उसके गालों पर धीरे धीरे आता है। एंड कीनर लाइटनिंग्स और बड़ी तेज बिजली <clears throat> क्विकन तेज हो जाती है इन हर आइज उसकी आँखों में, यानी उसकी आँखों की चमक बढ़ती जाती है और वो लड़कों पर बिजली गिराने के लिए तैयार होती जाती हैं उसकी आँखें। The busy sylphs surround their darling care, these set the head and those divide the hair. The busy यानी व्यस्त, सिल्फ्स आत्माएँ, परियाँ, सराउंड घेर लेती हैं चारों तरफ से देयर डार्लिंग अपनी प्रिय को यानी बेलिंडा को केयर यानी और उसकी देखभाल करने लगती हैं, उसको संभालने लगती हैं। These set the head तो कुछ सिल्फ्स हैं, परियाँ हैं जो उसके सिर को सेट करती हैं यानी उसके बालों को, उसके हेयर स्टाइल को सेट करती हैं। And those divide the hair और वो उधर उसके मतलब कुछ तो उसके सिर को सीधा करती हैं, यानी इधर के उधर के दाएँ के बाएँ के आगे के पीछे सेट करती हैं और फिर कुछ परियाँ उसके बालों को डिवाइड करने लग जाती हैं, उनकी लटों को डिवाइड करने लग जाती हैं। तभी तो जो लट डिवाइड, बाल लटों में डिवाइड होंगे तभी तो वो लट आगे जाकर कटेगी, तो उस तरीके से आ, उसकी लटों को डिवाइड करने लगती हैं, यानी लटें बनाने लगती हैं उसके बालों की। सम फोल्ड द स्लीव तो कुछ परियाँ उसकी स्लीव को फोल्ड करती हैं, यानी जो उसकी बाजू हैं उसको मोड़ती हैं। Whilst others plait the gown और जबकि कुछ परियाँ, जो दूसरी परियाँ हैं वो प्लेट बनाती हैं, चुन्नटें बनाती हैं। द गाउन, जो गाउन वो पहने हुई है उसकी चुन्नटें संभालती हैं, बनाती हैं। जैसे हम साड़ी पहनते हैं तो उसकी प्लेट्स बनाते हैं। एंड बेटी इज़ प्रेज्ड अब देखो अब आया ना सेविका का नाम, बेटी है, जो बेलिंडा की सेविका है, मेड है, उसका नाम बेटी है। And Betty is praised for labours not her own और बेटी की तारीफ की जाती है फॉर लेबर्स, उस मेहनत के लिए, नॉट हर ओन, जो कि उसकी है ही नहीं। यानी मेहनत किसने की है? सारी सिल्फ्स ने की है, परियों ने की है, उन्होंने उसको सजाया है बेलिंडा को, लेकिन तारीफ किसको मिलती है? बेटी को मिलती है। तो यहाँ आकर ये फर्स्ट कैंटो ख़त्म होता है और वीडियो पहले ही बहुत बड़ी हो चुकी है, तो ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करूँगी और जब भी जैसे ही वक्त मिलता है मैं दूसरा कैंटो भी अपलोड करूँगी। तब तक के लिए शुक्रिया।